हेलो बच्चों, welcome back. So physics and mathematics के सेकंड लेक्चर में आप लोगों का स्वागत है। लास्ट लेक्चर कितना ही इंटरेस्टिंग गुजरा था हमारा, जहां हम लोगों ने ये देखा कि हम दुनिया में पोजीशंस को बताने के लिए नंबर लाइन का इस्तेमाल करते हैं और उसी नंबर लाइन की मदद से हम किसी की भी पोजीशन बता सकते हैं, यानी कि हम लोगों ने फ्रेम ऑफ रेफरेंस को डिस्कवर कर लिया था। लेकिन फिर हमने ये देखा कि यार इमेजिनेशन की दुनिया में भी तो पोजीशंस होती हैं, लोकेशंस होती हैं, तो वहां पर हम अपने कोऑर्डिनेट सिस्टम को किस तरह से लोकेट करें या समझें, और इसी के जरिए हम लोगों ने इमेजिनरी नंबर्स को डिस्कवर किया था physics एंड मैथमेटिक्स के लेक्चर वन के अंदर। और वहां पर हमने ये भी जाना था कि अगर हम nature से बात करते हैं, राइट वे में कम्युनिकेट करते हैं, तो nature हमको जवाब खुद ब खुद देता है। और हम लोगों ने क्या ढूंढा था कि आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन क्यों होती है, और ये इस बात का सबूत है कि nature से अगर आप बात करोगे तो nature आपको जवाब हमेशा देगा, लेकिन उसको जो भाषा आती है वो भाषा है मैथमेटिक्स की। तो मैथमेटिकली हमको nature से बस बात करनी है। अब यहां पर आज के लेक्चर के अंदर हम लोग पार्ट टू लेक्चर यानी लेक्चर टू के अंदर हम लोग जानेंगे vectors के बारे में। लेकिन यहां पर हम इस तरह से नहीं पढ़ने वाले हैं कि भाई vectors के ये लॉ होते हैं वो लॉ होते हैं ना, हम लोग यहां पर nature से बात करने वाले हैं, कम्युनिकेट करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि vectors को हम लोगों ने डिस्कवर कैसे किया, ये इतने अहम क्यों है हमारे लिए, और इसके, इसको लेकर जो लॉज बने हैं वो लॉज हमें याद थोड़ी करने हैं भाई, हम लोगों को वो चीजें डिस्कवर करनी है और राइट वे में अपने आप को एजुकेट करना है ताकि हम इन चीजों के साथ डीपली कनेक्ट कर सकें और अपनी लाइफ में इसको इंप्लीमेंट कर सके। मैं ये नहीं चाहता कि भाई आप ट्वेल्थ पास होने के बाद ये कहो कि इन वेक्टर वेक्टर का हमें क्या करना है अपनी जिंदगी में, लेकिन इनका, इनका आपकी जिंदगी के साथ गहरा कनेक्शन है। यहां तक कि vectors की जो नॉलेज है वो आपकी कंट्री की सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ है, आपकी कंट्री की इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है, कंट्री की जीडीपी ग्रोथ के साथ जुड़ा हुआ है। आप जो चीजें, आ, आप ये कहो कि आज के टाइम पे आप सिंपल नेविगेशन अगर करते हो, आप जी-, जीपीएस का यूज करके, आ, जो रास्ते आप ढूंढते हो उसके लिए जो सैटेलाइट का मोशन होता है उसके अंदर वेक्टर जुड़ा हुआ है, आपके, अ, जो ये सेलेस्टियल बॉडीज है इनके मोशन के अंदर वेक्टर जुड़ा हुआ है। तो आखिर ये चीज है क्या? तो इसको डायरेक्टली अगर हम डेफिनेशन की तरह याद करेंगे तो बिल्कुल पल्ले नहीं पड़ेगा। फॉर्मूला क्वेश्चंस आएंगे, मात्र फॉर्मूला लगाएंगे, सॉल्व करेंगे। कई बार हम क्वेश्चंस करने से ना हमें बस ये प्रैक्टिस हो जाती है कि vectors के क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है, लेकिन वो असली लर्निंग नहीं है। Let's start. अब हम लोग इस लेक्चर के अंदर nature से बात करना स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि vectors का यूज क्या होता है। ठीक है, अब देखो पाषाण युग के टाइम पे जब हम लोगों ने दुनिया को कॉन्कर करना स्टार्ट किया, मतलब दुनिया में हमने ट्रैवल करना स्टार्ट किया, नई नई जगहों को खोजना स्टार्ट किया, जब हम खोजकर्ता बने तो उस दौरान हम लोग नेविगेट करते थे, मोशन का इस्तेमाल करते थे और इस मोशन की वजह से ही ये चीज निकलकर बाहर आई। और यहां पर हम लोगों ने पुराने टाइम से ही nature से जब बात करना स्टार्ट किया तो हम हर चीज को नंबर्स के जरिए देखा करते थे। किसके जरिए देखते थे? नंबर्स के जरिए देखते थे। कहने का मतलब यह है, अगर मुझे कोई वजन बताना है, नंबर्स देखो हर चीज के साथ जुड़ा हुआ है। Nature से बात करने के लिए आपको जिस भाषा का यूज करना है वो भाषा कौन सी है? मैथमेटिक्स है। और मैथमेटिक्स में नंबर्स हैं जिनके जरिए आप इस दुनिया की हर चीज से बात करते हो। दस किलो आटा, पांच किलो चावल, ठीक है, आप उस दिशा में इतनी रफ्तार से जा रहे हो, रफ्तार के लिए नंबर, मास के लिए नंबर, आपके वॉल्यूम के लिए नंबर, आपकी करेंसी के लिए नंबर, आपकी सैलरी कितनी है उसके लिए नंबर, देश की जीडीपी कितनी है उसके लिए नंबर, आपके कंट्री की ग्रोथ रेट क्या है उसके लिए नंबर, स्टॉक मार्केट में स्टॉक के प्राइस के लिए नंबर, कितनी क्वांटिटी का माल आप यहां से शिप करके दूसरी जगह ले जा रहे हो उसके लिए नंबर। तो हर चीज से आप कम्युनिकेट कैसे कर रहे हो, बस रियलिटी से जुड़ो, नंबर्स के जरिए कम्युनिकेट कर रहे हो। और इन्हीं नंबर्स को जब देखना स्टार्ट करोगे आप, ठीक है, याद थोड़ी करना है, जस्ट देखो अपनी रियल दुनिया को देखो, जवाब खुद मिलेगा। तो आप यहां पर पाओगे कि कुछ चीजें, हर चीज क्वांटिटी तो बता रही है, स्पीड की क्वांटिटी 20 किलोमीटर प्रति घंटा क्वांटिटी ही तो बता रहा है, 20 किलो चावल क्वांटिटी ही तो बता रहा है, ठीक है। तो यहां पर, यहां पर इन नंबर्स को अगर हम देखें, यानी कि क्वांटिटी को अगर हम लोग देखें, तो हमने यहां पर नोटिस किया, हमने यहां पर नोटिस किया कि दो तरह की क्वांटिटी निकल कर आ रही है। अब वो दो तरह की क्या है, फील करना इसको, याद नहीं करना। कुछ क्वांटिटीज में दिशा की जरूरत पड़ रही है, डायरेक्शन की जरूरत प-, पड़ रही है, लेकिन कुछ क्वांटिटीज डायरेक्शन की नीड वहां पर है ही नहीं। 10 किलो आटा, क्या यहां पर डायरेक्शन की नीड पड़ रही है? हमें नहीं पड़ रही है। लेकिन अगर मैं कहूं कि किसी इंसान, कोई इंसान जो है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रहा है, तो यहां पर दूसरी वाली बात जो मैंने कही है, इस बात को अगर मैं फील करूं तो यहां पर जा रहा है से मुझे अधूरी इंफॉर्मेशन मिल रही है। और वो अधूरी इंफॉर्मेशन क्या है कि ये तो पता है कि कितनी रफ्तार से जा रहा है, लेकिन कहां जा रहा है ये नहीं पता चल रहा है। तो इन्हीं चीजों को ध्यान में रखा जाए तो देयर आर सम क्वांटिटीज जिसमें डायरेक्शन की नीड होती है और देयर आर सम क्वांटिटीज जिसमें डायरेक्शन का कोई लेना देना नहीं है। तो अब दो चीजें जब क्लासिफाई हो गई हैं तो इनका नामकरण कर दिया जाए। तो जिनमें डायरेक्शन की नीड नहीं है उनको हमने नाम दे दिया बस स्केलर क्वांटिटी, और जिनमें डायरेक्शन की नीड पड़ती है ऐसी क्वांटिटीज को बस यही है वेक्टर क्वांटिटी, हमने उसको नाम दिया कि भाई इसको वेक्टर बोलेंगे, वेक्टर क्वांटिटी बोलेंगे, और कुछ नहीं है, और कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है यहां पर, ठीक है। लेकिन अब यहां पर बात आती है कि जब आपने किसी चीज को ढूंढा तो उसके बाद आपको फर्दर उसको स्टडी करना होगा, ठीक है। इसी को बोलते हैं ग्रोथ, प्रोग्रेस। discovery हो चुकी है कि क्वांटिटीज दो किस्म की होती है। nature से ही बात कर रहे थे, nature ने ही हमको दिखाया कि भाई देखो इन चीजों में डायरेक्शन का कोई लेना देना नहीं है, बट इन चीजों में डायरेक्शन का लेना देना है। लेकिन अब यहां पर हमने nature को स्टडी करना स्टार्ट किया, यानी कि nature को ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया, nature से फर्दर बात करना स्टार्ट किया। तो हमने कहा कि यार 10 किलो चावल में से 2 किलो चावल निकल जाए तो कितना चावल बचेगा, 8 किलो चावल बचेगा। 10 किलो चावल में 2 किलो चावल जुड़ जाए तो कितना चावल ब-, होगा हमारे पास, 12 किलो चावल होगा। तो यहां पर हमने देखा कि स्केलर क्वांटिटीज जो हैं जिनमें डायरेक्शन का कोई लेना देना नहीं है, वो simple plus minus multiply divide के रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, जो दिखा वही सत्य है। और ये आप भी फील कर सकते हो, अगर 10 किलो चावल को 2-2 किलो के 5 हिस्सों में बांट दिया जाए तो एक, एक जो पैकेट होगा उसमें कितने, कितने किलो चावल होगा? जवाब तो देखो प्रश्न के अंदर ही छुपा हुआ है, 2 किलो चावल होगा, ठीक है। अगर 10-10 किलो के आपके पास, अ, 10 बोरियां हैं तो बताओ टोटल कितना चावल है, तो 10 इंटू 10 यानी कि 100 किलो चावल है, एज सिंपल एज दैट। या फिर 10 को 10 बार ऐड करना है तो आपके पास 100 आंसर आएगा, 10 में से 2 को घटाना है तो 8 आंसर आएगा। यानी simple scalar quantity simple, uh, plus minus multiply divide को फॉलो कर रही है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब हम लोगों ने वेक्टर क्वांटिटीज को nature में ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया, यानी कि वो क्वांटिटीज जिसके अंदर मैग्नीट्यूड भी है, यानी क्वांटिटी की, अ, मात्रा भी है और साथ ही साथ दिशा भी है, तो यहां पर हमने कुछ चीजें ऑब्जर्व करी और वही ऑब्जर्वेशन आगे चल के आपके लॉज बने हैं। तो भाई लॉज याद करने से अच्छा है let's observe it in the nature. Nature में हम इसको देखते हैं और हमें समझ आएगा। अब वेक्टर की शुरुआत कहां से हुई थी? ट्रैवलिंग से, ठीक है। शुरुआत कहां से हुई थी? ट्रैवलिंग से। जब हम नेविगेट करते थे तो हम लोगों ने किन प्रॉब्लम्स को देखा जिसकी वजह से हमने इसको स्टडी करना स्टार्ट किया, और वो ये था कि let us से <coughs> आप समुद्र में जा रहे हो, ये आपकी एक, अ, कैसी अजीब सी शिप बना दी मैंने, ये आपकी एक शिप है, ठीक है, जिस पर आप बैठे हो, ठीक है, ये वो पतवार है जिसपे वो जा रही है, ठीक है। अब आप जाना तो इधर चाहते हो, लेकिन हवाएं जो हैं वो इस दिशा में चल रही हैं, जिसकी वजह से अब इधर तो मैं मार्कर नहीं खींच सकता हूं, आप इस डायरेक्शन में जाना चाहते हो बट आप इधर पहुंच रहे हो, ठीक है। यानी कि दो मोशंस आपके एक साथ हो रहे हैं। कहने का मतलब यह है, इसको आप और आसान एग्जांपल से लो तो एक नदी है, ठीक है, जिसमें पानी का बहाव इस दिशा में है और आप जाना, आप तैर रहे हो इस दिशा में, तो आप खुद सोचो कि आप कहां पहुंचोगे। सोच के देखो, आप 3 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से तैर रहे हो, पानी चल रहा है 4 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से, तो एक सेकंड के बाद आप तो 3 मीटर आगे बढ़ जाओगे जो, जैसा आप तैर रहे हो, लेकिन पानी आपको एक सेकंड में, क्योंकि वो 4 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से आगे जा रहा है, ठीक है, तो आप कहां पहुंच जाओगे? आप 4 मीटर आगे, यानी कि आपकी पोजीशन ये होगी। तो आप तैरना तो सीधा चाहते हो पर तैर यहां रहे हो, तो ये देखो यहां दिशा का रोल आ रहा है, पानी अगर इस दिशा में जा रहा है इसीलिए तो आप इस तरह से मूव कर रहे हो। पानी अगर रुका होता, सोच के देखो, पानी अगर रुका होता तो आप जहां जाना चाहते थे वहीं जा पाते। यानी कि ये आपका मोशन, ये पानी का मोशन और ये आप दोनों का कंबाइन होकर जो रिजल्टेंट मोशन आया वो ये वाला मोशन है। तो यहां पर वेक्टर क्वांटिटीज, यानी कि ऐसी क्वांटिटीज जिसमें डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है, वो अपना रोल प्ले कर रहे हैं। ऐसी चीजों को सोचो, हमारे देश का एक बहुत बड़ा शिप है जिसके अंदर, अ, अरबों रुपए का, अ, गुड्स हैं जो एक कंट्री से दूसरे कंट्री शिप करनी है, बट हम इन चीजों को इग्नोर कर देते हैं, बस नाव चलाते हैं, जैसे गाड़ी चलाते हैं ना हम अपने आम जिंदगी में, बस स्टीयरिंग मोड़ेंगे पहुंच जाएंगे। समुद्र कितना बड़ा है, सोच के देखो, समुद्र कितना बड़ा है, वहां पर आपको रोड्स तो नजर ही नहीं आएंगे, आइलैंड्स नजर ही नहीं आएंगे। अगर आप डायरेक्शंस का ध्यान नहीं रखोगे तो कहां का माल कहां पहुंच जाएगा और गुड्स कितने ज्यादा लॉस होगा। अगर एक कंट्री का गुड दूसरी कंट्री में पहुंच गया, जहां उसे पहुंचना था वहां ना पहुंच के किसी और कंट्री पहुंच गया और वो लुटेरों की कंट्री निकली, उन्होंने सारा माल हड़प लिया, तो सब कुछ लॉस, कंट्री की इकोनॉमी डाउन होनी स्टार्ट हो जाएगी। और अगर सही से नेविगेट ना करके भटक भटक के वो पहुंच रहा है तो ऑटोमेटिकली उन गुड्स के प्राइस बढ़ जाएंगे, क्योंकि फ्यूल कंजम्पशन हमारा ज्यादा होगा, ठीक है। तो हुआ ना ये हमारी कंट्री की इकोनॉमी के साथ कनेक्टेड। अब सोचो कि vectors की knowledge, डायरेक्शंस की knowledge हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है कि अंतरिक्ष में एक सैटेलाइट अगर इसरो छोड़ता है, ठीक है, तो उसके जरिए वो अगर किसी वॉर के टाइम पे वो दुश्मन सेना को नेविगेट कर रहा है कि वो कहां पहुंच रहे हैं, सैटेलाइट से इमेजेस बता रहा है, तो यहां पर अगर वो, अगर सैटेलाइट ने बताया ये बॉर्डर लाइन है कि भाई यहां पर दुश्मन सेना है, वो अपने टैंक्स लेकर आगे बढ़ रहे हैं और आप अपनी, अ, मिसाइल्स को लेकर यहां पर रेडी हो, लेकिन आपकी मिसाइल्स की रेंज यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है लेट से वो हंड्रेड किलोमीटर की है और ये फिफ्टी फिफ्टी ले लो, आप अभी दोनों फिफ्टी फिफ्टी की दूरी पर हो और आपकी मिसाइल्स जो है वो अस्सी किलोमीटर जा सकती है। सोच के देखो, बस ये परिस्थिति, आपको कोई फॉर्मूला नहीं लगाना है, ठीक है। तो आपकी मिसाइल तो यहीं तक हिट कर पाएगी, ठीक है, लेकिन अगर आपको ये पता चल जाए कि इनकी रफ्तार जो है वो है दस किलोमीटर प्रति घंटा, एग्जाम्पल के फॉर्म पे लो, दस किलोमीटर प्रति घंटा है और अभी जो पोजीशन पता चली वो आपसे सौ किलोमीटर दूर है, तो आप मिसाइल को कब दागोगे? आपकी मिसाइल को आने में, मान लो कि आपके मिसाइल, ये मैं जो रफ्तार लिखने जा रहा हूं तो बहुत कम रफ्तार है, लेकिन एग्जांपल के लिए समझो, आपके मिसाइल की रफ्तार है अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा एग्जाम्पल के लिए, यानी कि आपका मिसाइल इस लोकेशन पर एक घंटे में पहुंचेगा, इतनी कम नहीं होती है, पहले बता रहा हूं, ठीक है, ये एग्जाम्पल के लिए है। आपकी मिसाइल यहां एक घंटे में पहुंचेगी, लेकिन ये लोग यहां पर, यहां तक दस की रफ्तार से चल रहे हैं तो दो घंटे में पहुंचेंगे, यानी कि अगर अभी टाइम हो रहा है नाइन ए एम, ठीक है, तो आप मिसाइल लॉन्च करोगे टेन ए एम को, ठीक है, और ये लोग पहुंचेंगे यहां इलेवन ए एम पर, और दोनों सेम पोजीशन पर जब होंगे इंटरसेप्ट होगा, yes we won the war, ठीक है। इतना आसान नहीं होता है क्योंकि ये लोग भी अपना दिमाग लगाएंगे, लेकिन एक सिंपल एग्जांपल के फॉर्म पे समझना है कि यार मोशन को स्टडी करना हमारे लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हमारी कंट्री पे कभी खतरा मंडराएगा तो ये मोशन का ज्ञान ही हमको बचाएगा। इस दुनिया में हर चीज मोशन के जरिए ही तो जुड़ी हुई है। आपकी जो जिंदगी है, लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? ब्लड का फ्लो होना, मोशन है। आपको लाइफ में आगे बढ़ना है, बढ़ने का नाम से ही समझ आ जाता है कि आपको मूव करना होगा, आपको मूव करना है अपनी education की लाइफ में, मोशन लाना है इस चीज के अंदर और एक्सिलरेट करना है कि जल्दी से जल्दी आप अपनी सक्सेस की तरफ बढ़ो। टाइम का यहां सबसे इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन जब हम काम करने जाते हैं तब मोशन आता है। गुड्स जब एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करते हैं तब मोशन आता है। सैटेलाइट जब, अ, ऊपर छोड़े जाते हैं रॉकेट के जरिए तब आपकी मोशन की knowledge काम आती है। और मोशन बिना डायरेक्शन के इम्पॉसिबल है, तो यहां पर vectors की नीड खुद ब खुद निकल कर आ जाती है। इसको nature से ऑब्जर्व करना हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है। तो हम यहां पर अब nature के अंदर मोशन को एनालाइज करेंगे, वेक्टर तो बाद में आएगा क्योंकि देखो मोशन और वेक्टर सेम ही हुए, ठीक है। तो हम मोशन को एनालाइज करेंगे और देखेंगे कि एक्चुअली में दुनिया वर्क कैसे कर रही है, और जो दिखता है वही सच्चाई है, बस उसी सच्चाई से हमें अपने आप को कनेक्ट करना है। सारे लॉज हम यहां दिल में अपने बसा लेंगे, फील हो जाएगा वो हमें, अपने को कोई लॉ याद करने की जरूरत नहीं है। यकीन मानो आपको कभी भी लॉ बोलकर आंसर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, because you feel the scenario. और एक्चुअली मैं एक और बात बताता हूं, आपको ये चीजें पता हैं, बस आपको ये नहीं पता है कि आपको ये बात पता है, ठीक है। क्योंकि जो भी एग्जांपल मैं देने वाला हूं आप कहोगे यार ये तो मैं जानता हूं, तो बस यही आपके वेक्टर के लॉज बने हैं और कुछ नहीं बना है। बस प्रॉब्लम ये है कि आप इसको पढ़ोगे कैसे, ठीक है। जहां प्रॉब्लम आती है ट्रायंगल लॉ, ठीक है, जिसमें आप पढ़ोगे ये वेक्टर है, ये वेक्टर है, ये वेक्टर है, तो इसके लिए हम फॉर्मूला लगाएंगे ऐसे। अभी सिंबल्स आपको बता दूंगा मैं ना, तो आप इसको ऐसे लगाओगे, मैग्नीट्यूड ऑफ इसका, इसका स्क्वायर, मैग्नीट्यूड ऑफ बी का स्क्वायर प्लस इन दोनों के बीच में एंगल यहाँ थीटा है, तो आप याद करोगे कि ये वाला थीटा लेना है भाई, ये वाला एंगल नहीं लेना है। इस तरह से याद करोगे, फिर लिखोगे two magnitude of A vector magnitude of B vector cos theta का under root is equal to magnitude of C vector, ठीक है। जब ये देखोगे शुरुआत में तो आपको तो समझ ही नहीं आएगा चल क्या रहा है भाई, तो इसलिए nature को देखते हैं तो हमें ये बात समझ आ जाएगी कि ये आया कैसे, ठीक है। आपका ये इलेवेंथ ग्रेड का कॉन्सेप्ट देखो खुद ब खुद छठी ग्रेड के कॉन्सेप्ट में तब्दील होगा अगर आप nature से बात करोगे तो, ठीक है। तो हम जानते हैं कि मोशन बिना डायरेक्शन के व्यर्थ है, ठीक है। डायरेक्शन पता होनी बहुत ज्यादा जरूरी है, अगर डायरेक्शन नहीं पता होगी तो हमारा मोशन का जो इंफॉर्मेशन है वो अधूरा इंफॉर्मेशन है। तो चलो इसी मोशन को समझते हैं, ठीक है। अब वही, आ, पानी वाला एग्जांपल लेते हैं, नदी वाला एग्जांपल लेते हैं और इस चीज को देखते हैं, ठीक है। Let us से कि ये एक नदी है जिसमें आप तैरने गए हो, बहुत अच्छे तैराक हो आप, ठीक है। अगर तैरना नहीं आता तो मत डुबकी मारना, ठीक है, मेरे को भी नहीं आता, इसलिए मैं ये एग्जाम्पल बस लोगों को देख देख के ही बना पाया हूं। तो भाई आप इस पॉइंट पर हो, ए पॉइंट पर, आपको बी पॉइंट पर जाना है, ठीक है। आप ऐसे ट्रेवल, अ, मतलब ऐसे तैरना चाहते हो, सीधा तैरना चाहते हो, ठीक है। तो थ्री मीटर पर सेकेंड आपकी रफ्तार हो गई, ठीक है। और पानी की रफ्तार है इस दिशा में, पानी इधर जा रहा है चार मीटर पर सेकंड की रफ्तार से, ठीक है। अब पानी अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रहा है, आप अपनी रफ्तार से आगे बढ़ रहे हो, लेकिन मैं कौन हूं? मैं हूं ऑब्जर्वर। क्यों? क्योंकि मुझे तैरना नहीं आता है। तो ऑब्जर्वर जो है वो कभी भी किसी के भी मोशन को कैसे स्टडी करेगा? सबसे पहला पॉइंट जो हम ऑब्जर्व करेंगे वो ये है कि जो ऑब्जर्वर है आपके मोशन को, ठीक है, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से बताया जाएगा या ऑब्जर्वर के पॉइंट ऑफ व्यू से बताया जाएगा। खुद सोचो, दुश्मन सेना का फाइटर जेट हमारी कंट्री में एंटर कर रहा है, तो आप उसके फ्रेम ऑफ रेफरेंस या उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या होता है हम अपनी प्रीवियस वीडियोस में देख चुके हैं, समझ चुके हैं। जो जहां देखता है वही उसका पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, उसके पीछे वाली डायरेक्शन नेगेटिव एक्स एक्सिस है, लेफ्ट साइड वाला positive Y axis, this is positive, uh, negative Y axis, ऊपर की डायरेक्शन पॉजिटिव जेड, नीचे की डायरेक्शन नेगेटिव जेड, ठीक है। अगर मैं ऐसे मुड़ गया तो ये मेरा positive X, negative X, positive Y, negative Y, positive Z, negative Z. ये पर्सन पे डिपेंड करता है, ये सबके लिए फिक्स नहीं होता है, ठीक है। तो भाई यहां पर ऑब्जर्वर कौन है? मैं हूं। तो जहां मैं खड़ा हूं वो बनेगा मेरे लिए ओरिजिन पॉइंट, ठीक है। और अब मैं आपको ऑब्जर्व कर रहा हूं किस नजरिए से, भाई nature से बात करने के लिए मैंने यहां पर कोऑर्डिनेट्स बना दिए। तो आप इस वक्त एक्स कोऑर्डिनेट पे खड़े हो मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से, आ, मान लो एक मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, चार मीटर, पांच मीटर, ठीक है। इसको मैं तीन तीन मीटर ले लेता हूं, तीन छह, तीन छह, नौ, बारह और पंद्रह। आप मुझसे भी पंद्रह मीटर की दूरी पर हो, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक।
तो अब अगर मैं देखूँगा एक सेकंड बाद आपकी पोजीशन क्या होगी, ऑब्जर्व करना है बस और कुछ नहीं, ठीक है। एक सेकंड बाद आप अपनी अपनी वेलोसिटी से, क्योंकि आप थ्री मीटर पर सेकंड की स्पीड से तैरोगे, ठीक है, तो तीन मीटर, तीन मीटर देखो इतना जितना ये गैप है उतना ही गैप ऊपर लिया, तीन मीटर ऊपर निकल गए, तो तीन मीटर यहां होगा और एक मीटर यहां होगा, ये रहा, ठीक है। तो आप पहुंच जाओगे यहां पर, ठीक है। अब देखो लॉजिक को ऑब्जर्व करो, तीन मीटर आप ऊपर चले जाओगे और चार मीटर आप आगे निकल जाओगे, एज सिंपल एज that. तो मुझे आप नजर कहां आओगे, आप मुझे यहां नजर आओगे, यानी कि, यानी कि आपका पानी का मोशन और आपका मोशन कंबाइन होके एक फाइनल मोशन प्रोड्यूस कर रहा है। पानी इधर जा रहा है, पॉजिटिव एक्स के डायरेक्शन में जा रहा है, आप पॉजिटिव वाई के डायरेक्शन में जा रहे हो, बट, बट ऑब्जर्व तो मैं कर रहा हूं, तो मुझे क्या दिख रहा है मैं वो बताऊंगा आपको। मुझे ये दिख रहा है कि आप इस ब्लैक वाली लाइन पे मूव करते हुए जा रहे हो। आपने तीन मीटर ट्रेवल किया इस डायरेक्शन में, लेकिन पानी आपको चार मीटर ले गया आगे की तरफ, तो आप यहां पहुंचे, आपको लग रहा है कि आप ऐसे तैर रहे हो, लेकिन साथ ही साथ पानी आपको साइमल्टेनियसली, यहां वर्ड क्या है, साइमल्टेनियसली पानी आपको आगे की तरफ लेकर जा रहा है, ठीक है। पानी इधर जा रहा है, आप इधर जा रहे हो, तो आप मुझे इधर जाते हुए नजर आओगे, है ना, सिंपल सी ऑब्जर्वेशन। तो अब मैं आपसे दे-, आ, आप, आप खुद देखो, ठीक है, ये लेंथ चार मीटर की है, ये लेंथ तीन मीटर की है, तो आपने एक सेकंड में एक्चुअली में कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया है, जरा उस चीज को ऑब्जर्व करो। तो थ्री, ये फोर है, ये थ्री है, ठीक है। पाइथागोरस का इस्तेमाल कर लूं मैं, क्योंकि इतनी गणित तो हमने सीख ही ली है, यहां पर किसका इस्तेमाल करूंगा, पाइथागोरस। इसीलिए तो पाइथागोरस को समझना हमारे लिए एक बेसिक नीड बन गई है। भाई राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, फ्रेम ऑफ रेफरेंस की अच्छी बात, यहां पे आप हर चीज के लिए एक राइट एंगल ट्रायंगल बना सकते हो, बन गया। पाइथागोरस की मदद से मैं ये बता दूंगा कि ये लेंथ कितनी है, पांच, सोलह प्लस नौ, चार का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, सोलह नौ पच्चीस, उसका अंडर रूट पांच। तो अब, अब, अब बारी आती है गौर फरमाने की कि आप एक सेकंड में पानी आपको चार मीटर आगे ले गया, आप तीन मीटर आगे गए, लेकिन मैं क्या देख रहा हूं, आप एक सेकंड में आपने पांच मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया है। पॉइंट टू बी नोटेड, एक सेकंड में आपने पांच मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल कर लिया है। तो मेरे से एक दूसरा बंदा पूछता है, बी बंदा, कि यार बताओ इसकी रफ्तार कितनी है, तो मैं क्या बोलूंगा, पांच मीटर पर सेकेंड, क्योंकि मैं जो ऑब्जर्व करूंगा उसके हिसाब से ही बताऊंगा ना। अब सोचो दुश्मन सेना का प्लेन आ रहा है, वही एग्जांपल लो, उसके फ्रेम ऑफ रेफरेंस से वो तो सीधा आ रहा है, लेकिन मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस से अगर मैं देखूंगा, मैं ऑब्जर्वर हूं, तो वो मेरे लिए इस तरह से मूव कर रहा है, यानी कि मेरा देखने का जो व्यूइंग एंगल है वो बार बार देखो चेंज हो रहा है। अगर मैं एक एंटी एयरक्राफ्ट गन, दुश्मन सेना का जहाज है ना भाई, एंटी एयरक्राफ्ट गन लेके खड़ा हूं, तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं सोचूंगा, ठीक है, पायलट के पॉइंट ऑफ व्यू से, तब तो मैं उसमें निशाने नहीं लगा पाऊंगा। मैं अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से इसकी वेलोसिटी बताऊंगा। तो भाई आप अपनी मर्जी से चल रहे हो, थ्री मीटर पर सेकंड की स्पीड से तैर रहे हो, उससे क्या फर्क पड़ता है। अगर मुझे आपकी पोजीशन बतानी है तो मैं अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस से बताऊंगा, एज सिंपल एज that, बस इतनी सी कहानी है। तो एक्चुअली मैं आपने एक सेकंड में पांच मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल किया है, तो मैं आपको रिजल्ट क्या बोलूंगा कि आप तो पांच मीटर पर सेकंड की स्पीड से ही चल रहे हो, और क्या, इतनी सिंपल सी कहानी है, ठीक है। और इन्हीं को फिर आगे चल के हम लोग वेक्टर एडिशंस बोलते हैं, और इनके लिए हमने फॉर्मूलाज डेवलप किए, और फॉर्मूला तो आपके सामने है।
भाई चार तीन का स्क्वायर किया, पाइथागोरस किया, मुझे पांच मिल गया। अब क्योंकि आप मूव कर रहे हो तो भाई आपकी डायरेक्शन बतानी है, तो ट्रिग्नोमेट्री क्यों पढ़ी थी हमने? ट्रिग्नोमेट्री इसीलिए पढ़ी थी ना भाई, यहां पर मैं एंगल बता दूंगा, एंगल बताने के लिए भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस चाहिए भाई, एंगल बताने के लिए आपको एक लाइन चाहिए ना कि इस दिशा से इतने एंगल पर यह बंदा मूव कर रहा है। तो ये रही मेरी पॉजिटिव एक्स एक्सिस, वहां से मैंने एंगल लिया और ये बोला कि हम तो जानते हैं ना टैन थीटा क्या होता है, टैन थीटा, मैं हूं टैन थीटा यानी कि मैं हूं परपेंडिकुलर टू बेस का रेशियो, और इस परिस्थिति में परपेंडिकुलर ये है, बेस ये है, तो मैं हूं तीन बटा चार। तो बताओ कि अब थीटा की वैल्यू क्या होगी? ट्रिग्नोमेट्री एक डाटाबेस है, हम जान चुके हैं ओरिजिन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री के अंदर। तो अगर ये डाटाबेस है तो किस एंगल पर तीन बटा चार आता है, और वो एंगल है, ये तो ट्रायंगल आपको वैसे भी याद करना होगा, ठीक है, तीन चार पांच वाला। तो ये एंगल निकल कर आया थर्टी सेवन डिग्री। तो भाई आप जो है सैंतीस डिग्री के एंगल पर पांच मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से ट्रेवल कर रहे हो, और जो आपकी नीड है वो नीड पूरी हुई। आप मुझे क्या बताना था, आपकी वेलोसिटी, वो मैंने बता दी, किसकी मदद से, पाइथागोरस की मदद से। मुझे बताना है आपकी डायरेक्शन, वो मैंने बता दी कि भाई जहां मैं देख रहा हूं ना, जो मेरा एक्स एक्सिस है, यहां से सैंतीस डिग्री के एंगल पर, ठीक है, किधर सैंतीस डिग्री आप एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करो तो उस दिशा में पांच मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से आप तैर रहे हो, ठीक है। तो यही तो रियलिटी है, बस यही है आपका वेक्टर, ठीक है, यही है आपका वेक्टर सम, यही है आपके वेक्टर की कहानी। और इसी के अंदर अब चलो सारे लॉस को हम लोग ढूंढेंगे, क्योंकि अभी सिर्फ एक परिस्थिति हुई है, अभी और परिस्थितियों को हमें देखना है, ठीक है। तो यहां से हमने जो डिस्कवर किया वो ये है कि यहां पर, यहां पर जो आपने ऑब्जर्व किया कि भाई ये है आपका मोशन, ये है पानी का मोशन, और इन दोनों से कंबाइन होकर मिला हमको एक फाइनल मोशन। इसको बोलेंगे ये इंडिविजुअल वेक्टर है, ये इंडिविजुअल वेक्टर है। वेक्टर बोलते हैं तो ऐसा लगता है यार कोई बड़ा सा ही थ्योरी पढ़ रहे हैं, नहीं भाई ये क्वांटिटी क्या है, <clears throat> चार metre per second in X direction, तीन metre per second in Y direction. तो आप सिंपली बस इसको भाषा के तौर पर बोल रहे हो, ये है चार मीटर पर सेकंड वाला वेलोसिटी वेक्टर, ठीक है, यह है तीन मीटर पर सेकंड वाला वेलोसिटी वेक्टर। काम खत्म। वेक्टर बोलने का मतलब कोई बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल बस आप ये बताना चाहते हो कि ये क्वांटिटी वेक्टर है और कुछ नहीं, ठीक है। तो मैंने बोला कि पांच मीटर प्रति सेकंड वाला वेक्टर एट एंगल 37 डिग्री, ये जो मुझे मिला, तो ये क्या बन गया, इस चीज को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलेंगे रिजल्टेंट वेक्टर। क्या बोलेंगे, रिजल्टेंट वेक्टर। काम खत्म। तो भाई अब यहां पर स्केलर और वेक्टर तो अलग-अलग होते हैं, तो इनके लिए सिंबल्स भी अलग-अलग होने चाहिए। तो हमने यहां पर लिखा वेलोसिटी ऑफ, वेलोसिटी ऑफ क्या था ये हमारा नदी थी ना, वेलोसिटी ऑफ नदी को क्या बोलते हैं, रिवर, और ये है वेलोसिटी ऑफ, uh, मैन, ठीक है, आपके लिए मैन या वुमेन जो भी ले लो आप इसको, ठीक है। तो यहां पर है वेलोसिटी ऑफ मैन को अगर मैं वीएम लिखूंगा तो सिंपली ये स्केलर की तरह शो हो रहा है, क्योंकि स्केलर भी आप ऐसे लिखते, mass of man, mass of women, ठीक है, इसी तरह लिखते। तो हमने यहां पर एक सिंबल दे दिया, ले भाई आज से वेक्टर जो होंगे उसके ऊपर एक एरो लगा दिया करेंगे, तो ये हो गया वेक्टर सिंबल, ठीक है। और वेलोसिटी ऑफ रिवर, तो ये भी वेक्टर क्वांटिटी है, हमने इसको यहाँ पर लिख दिया। अब सिंबल बना रहे हैं बस हम, और कुछ नहीं कर रहे हैं। तो ये वाला वेक्टर और ये वाला वेक्टर एक साथ काम कर रहे हैं, पॉइंट को समझना, एक साथ काम कर रहे हैं, साइमल्टेनियसली काम कर रहे हैं। तो हमने यहाँ सिंबल दिया एडिशन का, साइमल्टेनियसली काम कर रहे हैं, तो बस ये अभी सिंबल की तरह ऐड हो रहा है। तीन और चार को ऐड करके आपको सात नहीं लिखना है, ठीक है, क्योंकि ये डिपेंड करेगा आपके vectors पे, यानी कि आपके डायरेक्शन पे डिपेंड करेगा। तो जो रिजल्ट आ रहा है यहाँ पर वो कितना आ रहा है, पाँच आ रहा है। सच्चाई को देखो, पाँच आ रहा है। अब यहाँ पर हमारे लिए खुद एक चैलेंज निकल कर आया, उस चैलेंज को समझना, ठीक है, वो ये है कि यार इसका मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड मतलब quantity, as simple as that. तो इसकी क्वांटिटी तीन है, इसकी क्वांटिटी चार है, बट रिजल्ट हमारे पास पाँच है, क्योंकि रिजल्ट हमने वास्तविकता से ढूंढा है, ठीक है, वास्तविकता से ढूंढा है तो वास्तविकता के हिसाब से ये सही है। लेकिन अब चैलेंज आता है कि हम इस वास्तविकता के लिए और ज्यादा discovery करें ताकि हम एक फॉर्मूला जनरेट कर सके जो हर परिस्थिति में हमको सटीक आंसर लाकर दे। यही काम अब हमें करना है और यहीं से हमारे सारे लॉज डिस्कवर होकर निकलेंगे। तो अब हम इसी चीज को बेस बना के कुछ स्टडी करते हैं और देखते हैं क्या रिजल्ट आता है, ठीक है। मान लो कि एक बहुत बड़ी सी पाइप है, ठीक है, जिसके अंदर आप खड़े हो, ठीक है, जिसके अंदर आप खड़े हो, और अब मैं यहाँ खड़ा हूँ, I am your observer, ठीक है, मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ। तो ये रही मेरी एक्स एक्सिस, ठीक है, और ये रहा मेरे पास वाई एक्सिस, ठीक है। ये जो पाइप है ये क्रेन के साथ जुड़ा हुआ है जो इसको ऊपर खींच सकता है या आगे ले जा सकता है। पॉइंट को समझना, ऊपर खींच सकता है या आगे ले जा सकता है, ठीक है। क्रेन कैसे होता है, क्रेन के ऊपर यहाँ पर एक मोटर लगी होगी और यहाँ पर जो रॉड लगी है उसको आप आगे मूव कर सकते हो, और ये जब मोटर चलेगी तो ये रस्सी ऊपर फोल्ड होगी, तो जिसकी वजह से ये आगे जा सकता है। यानी कि क्रेन जो है इस पाइप को ऊपर आगे पीछे नीचे इस तरह से ले जा सकता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर सारी परिस्थितियों को देखते हैं और रिजल्ट को ऑब्जर्व करते हैं। अब आपकी मैं एक रफ्तार देता हूँ, आपकी रफ्तार दी मैंने वन मीटर पर सेकंड, आप वन मीटर पर सेकंड की स्पीड से आगे बढ़ोगे, ठीक है। और ये जो क्रेन है, ठीक है, क्रेन की रफ्तार हम अलग-अलग लेके चलेंगे ताकि हर सिनेरियो को ऑब्जर्व कर सकें, ठीक है। तो भाई शुरुआत करते हैं, सिर्फ आप मूव कर रहे हो, पहली कंडीशन क्या है, पहला ऑब्जर्वेशन क्या है, सिर्फ आप मूव कर रहे हो तो मुझे अभी जो आपकी रफ्तार नजर आएगी वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो मैं वेलोसिटी लिखूँगा, वेलोसिटी वेक्टर लिखूँगा, ठीक है। तो वेलोसिटी वेक्टर जो मुझे नजर आएगा that will be one metre per second. एक सेकंड में आप एक मीटर आगे निकल जाओगे, तो मैंने जो देखा that is one metre per second, और ये मैं शो कर देता हूँ भाई, this is my x direction, this is my y direction, one metre per second in x direction. लो भाई डायरेक्शन हमने दिखा दिया, ठीक है। हर ऑब्जर्वेशन आपको एंड रिजल्ट तक लेके जाएगी। अब इस क्रेन ने आपको ऊपर खींचना स्टार्ट किया, लो भाई ये रस्सी यहाँ पे ले आता हूँ, यहाँ पे मैंने कनेक्ट कर दी, ठीक है। अब ये क्रेन आपको, आप अभी भी वन मीटर पर सेकंड की स्पीड से आगे जाओगे, लेकिन क्रेन आपको वन मीटर पर सेकंड की स्पीड से ऊपर लेकर जाएगा। क्रेन की स्पीड थोड़ी बदलते हैं, टू मीटर पर सेकंड लेकर चलते हैं। और अब इस परिस्थिति को देखें, आप यहाँ हो, एक मीटर मैंने इतना डिस्टेंस ले लिया, यहाँ से यहाँ पहुँचा दिया आपको, और उसी एक सेकंड में, क्योंकि क्रेन भी साइमल्टेनियसली आपको ऊपर लेके जा रहा है, तो आप यहाँ से अब इस पाइप को ही देख लो, आ, एक मीटर, दो मीटर, ठीक है। तो पाइप आपकी यहाँ पहुँच जाएगी, ठीक है। तो डॉटेड लाइन में बनाता हूँ, पाइप आपकी यहाँ पहुँच जाएगी एक मीटर दो मीटर। तो देखो आप यहाँ पर पहुँच गए, ठीक है, दो मीटर। तो मैंने जो ऑब्जर्व किया वो ये कि आप एक्चुअली में मुझे ऐसे जाते हुए नजर आए। खुद ही सोचो ऐसे ही जाते हुए नजर आओगे ना, आप आगे भी जा रहे हो ऊपर भी जा रहे हो, ठीक है, सिर्फ आगे जा रहे हो सिर्फ ऊपर जा रहे हो, लेकिन मुझे क्या नजर आ रहा है, क्रेन ऊपर लेके जा रहा है, आप आगे जा रहे हो, बट मुझे क्या नजर आ रहा है, दोनों का कंबाइंड मोशन। तो कंबाइंड मोशन आपका इस डायरेक्शन में होगा, और इसको मैं खोजूँगा कैसे, मैं निकालूँगा कैसे, भाई कितना आगे गए, एक मीटर आगे गए, एक सेकंड के बाद कहीं देख रहा हूँ, यहाँ कितना गए, दो मीटर गए, तो ये लेंथ आपने कितना ट्रेवल कर लिया, क्योंकि एक ही सेकंड में आप इस डायरेक्शन में जाते हुए दिख रहे हो, ये दोनों मोशन साथ में हो रहे हैं। तो मुझे जो रिजल्ट निकल कर आया उस रिजल्ट को ऑब्जर्व करो, तो मुझे निकल कर आया वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, भाई राइट एंगल ट्रायंगल बन गया है, तो मैं पाइथागोरस का इस्तेमाल कर देता हूँ, वन और फोर यानी कि फाइव हो गया, रूट फाइव, तो आपकी रफ्तार निकल कर आए root five metre per second. अब डायरेक्शन भी बतानी है, ठीक है, तो आपका जो वेलोसिटी वेक्टर निकल कर आया that is root five metre per second in in, ठीक है। अब यहाँ पर लिखता हूँ मैं एंगल थीटा, ठीक है, तो खुद देखो भाई टैन थीटा क्या होगा आपके पास, खुद से सोचो टैन थीटा क्या होगा, परपेंडिकुलर टू बेस का रेशियो, तो परपेंडिकुलर क्या है आपके पास टू अपॉन में वन, तो इस एंगल पर इस, अ, एंग-, जो टैन का, अ, जो एक ऐसा एंगल होगा जहाँ टैन थीटा की वैल्यू टू होगी, वही आपका यहाँ पर एंगल की वैल्यू है। और ये मैं कैसे देखूँगा, अपने उससे देखूँगा, क्या बोलते हैं, जो हमने डेटाबेस बना रखा है उससे देखूँगा। तो भाई at angle, at angle theta when theta where लिख देता हूँ मैं, वेयर, ठीक है, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री पढ़ोगे तो उसमें ये बताती ही है, ठीक है, एट एंगल थीटा लिख देता हूँ, चलो छोड़ो अभी बेसिक पे रहते हैं, ठीक है, एट एंगल थीटा, और ये थीटा कैसे बताऊँगा मैं, अपने ट्रिग्नोमेट्री के डाटाबेस की मदद से बताऊँगा, काम खत्म, ठीक है। सो देखो मैं पाइथागोरस का इस्तेमाल और ट्रिग्नोमेट्री का इस्तेमाल कर सकता हूँ, क्यों, क्योंकि मेरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस एक दूसरे के परपेंडिकुलर, और यहाँ पर मोशंस जो हैं वो यहाँ पर एक दूसरे में एक एक्स डायरेक्शन में है तो एक वाई डायरेक्शन में है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले कदम पर, ठीक है। अगला कदम क्या है, पाइथागोरस और ट्रिग्नो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गए, लेकिन अब देखना हर जगह वही यूज होने वाला है, ठीक है। अब अगला कदम यह है कि भाई क्रेन जो है ऊपर तो खींच रही है टू मीटर पर सेकंड की स्पीड से, लेकिन आगे भी ले जा रही है टू मीटर पर सेकंड की स्पीड से, आगे भी लेके जा रही है आपको टू मीटर पर सेकंड की स्पीड से। और अब देखो क्या मैजिक होता है कि भाई एक सेकंड के बाद आप तो अपने हिसाब से एक मीटर चलोगे एक सेकंड में, लेकिन ये जो बॉक्स है आपका, ये सॉरी ये जो पाइप है आपका, ये खुद दो मीटर आगे बढ़ चुकी होगी, ये खुद दो मीटर आगे बढ़ चुकी होगी। तो आपकी जो ये पाइप है, ठीक है, दो मीटर आगे, इसको उठा के दो मीटर आगे कर देता हूँ, और क्योंकि ऊपर भी दो मीटर की स्पीड से जा रही है तो दो मीटर ऊपर कर देता हूँ, तो ये जो आपकी पाइप है वो राइट नाउ कुछ ऐसे नजर आएगी, ठीक है। तो आप एक, एक, दो, ठीक है, आप नजर आओगे मुझे यहाँ पर, ठीक है, इस पोजीशन पर नजर आओगे। पोजीशन मिड में लिया था तो मिड में दिखाता हूँ, आप इस पोजीशन पर नजर आओगे तो आप मुझे कैसे जाते हुए नजर आए, इस तरह जाते हुए नजर आए। लेट्स ऑब्जर्व इट, देखो कहानी खत्म। तो भाई यहाँ से यहाँ, अब आप देखो एक मीटर आप बढ़े, दो मीटर आपको पाइप आगे ले गया, पॉइंट सिंपल सा है, दो मीटर आपको पाइप आगे ले गया। तो भाई यहाँ पर टोटल डिस्टेंस आपने कितना ट्रेवल किया है, तीन मीटर, और यहाँ पर वाई डायरेक्शन में आपने सिर्फ दो मीटर ट्रेवल किया है एक सेकंड में। तो आपकी जो एक्चुअल रफ्तार है जो मैं ऑब्जर्व करूँगा वो ये वाली डायरेक्शन में ऑब्जर्व करूँगा। तो आपका जो फाइनल यानी कि रिजल्टेंट वेलोसिटी वेक्टर है वो क्या होगा, थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर यानी कि नाइन प्लस फोर आपका थर्टीन हो जाएगा। तो ये डिस्टेंस है रूट थर्टीन मीटर का, और रूट थर्टीन मीटर का डिस्टेंस आपने कितने टाइम में ट्रेवल किया है भाई, एक सेकंड में ट्रेवल किया है। तो अब आपका वेलोसिटी वेक्टर होगा root thirteen metre per second at angle phi लिख देता हूँ यहाँ पर, और ये एंगल फाई कैसे निकालूँगा मैं, tan phi is equal to two upon में थ्री, टू अपॉन में थ्री। तो भाई जिस एंगल पर आपका tan की वैल्यू टू अपॉन थ्री आता है वही एंगल यहाँ पर आपको डाटाबेस से देख के लिख देना है। लो भाई आपकी वेलोसिटी निकल गई विद डायरेक्शन, आया कि नहीं आया। अब इस ऑब्जर्वेशन को और थोड़ा सा हम लोग वो करते हैं, प्रिसाइज करते हैं कि अब सिर्फ क्रेन आगे लेकर जाएगी, अब सिर्फ क्रेन आगे लेकर जाएगी इसी रफ्तार से। तो ये जो बॉक्स है आपको ऊपर ना दिख के कहां दिखेगा, इसके लिए अलग कलर लेता हूं। अब आपको ये क्रेन सिर्फ यहां दिखेगी, सॉरी क्रेन कह रहा हूं, ये पाइप आपको यहां दिखेगी। तो आपकी पोजीशन यहां होगी, आप यहां खड़े मिलोगे मुझे। तो अब आपने कितना ट्रेवल किया, एक मीटर आप गए, दो मीटर आपको पाइप ले गया आगे। तो एक सेकंड में आपने कितना ट्रेवल किया भाई, तीन मीटर ट्रेवल किया। और हाँ, ये सारे मोशन एक साथ हो रहे हैं, पाइप का मोशन और आपका मोशन एक साथ हो रहा है। तो आपका टोटल डिस्टेंस जो आपने ट्रेवल किया दैट इज थ्री मीटर, कितने टाइम में, एक सेकंड में। तो आपके पास जो फाइनल वेलोसिटी वेक्टर आया that is three metre per second at, at क्या लिखूं, इन एक्स एक्सिस, क्योंकि यहां पर तो इन एक्स एक्सिस आ गया आंसर। तो सारे मोशंस आपने देख लिए और यहाँ पर हर मोशन के अंदर जो आपने ऑब्जर्व किया वो ये ऑब्जर्व किया, ध्यान से देखना, ठीक है। सारे मोशंस को एनालाइज करो। पहले मोशन में आप इधर जा रहे थे, सिर्फ आप इधर जा रहे थे, एज सिंपल एज दैट। जो आपका मोशन है वही रिजल्टेंट मोशन है, ठीक है। दूसरे केस में आप आगे जा रहे थे बट पाइप की वेलोसिटी आपके परपेंडिकुलर थी, पॉइंट टू बी नोटेड। तो आपकी डायरेक्शन की जो वेलोसिटी थी, ध्यान से देखना, बस यही आपकी की ऑब्जर्वेशन है। आपके डायरेक्शन की जो वेलोसिटी थी वो तो वन की वन ही थी, यस और नो। आपके डायरेक्शन में जिधर आप जा रहे हो उस डायरेक्शन में वेलोसिटी में कोई चेंज आया नहीं आया। आपकी वेलोसिटी वन मीटर पर सेकंड आप चल रहे हो उतनी ही रही, और वाई डायरेक्शन में पाइप की वेलोसिटी में कोई फर्क नहीं पड़ा, वो चार मीटर पर सेकंड थी, सॉरी दो मीटर पर सेकंड थी तो वो दो मीटर पर सेकंड ही रही, एज सिंपल एज दैट। यानी कि परपेंडिकुलर वेलोसिटीज एक दूसरे में कोई एडिशन सब्ट्रैक्शन नहीं कर रहे हैं, अपना काम वो साइमल्टेनियसली कर रहे हैं, जिसकी वजह से रिजल्टेंट ऐसे प्रोड्यूस हो रहा है। ये अपना काम कर रहा है, ये अपना काम कर रहा है, जिसकी वजह से फाइनल रिजल्ट इस तरह से आ रहा है, दैट्स इट। और लेकिन जब आपने देखा थर्ड सिनेरियो के अंदर कि क्रेन आगे भी जा रही है ऊपर भी जा रही है, तो आपने क्या नोटिस किया, तो आपने ये नोटिस किया कि आपके एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी वन ना होकर थ्री हो गई थी। ये देखो यहां पे प्रीवियस एग्जांपल ये रहा ना, थ्री मीटर पर सेकंड, तो आपके डायरेक्शन की वेलोसिटी बढ़ गई। कैसे? क्योंकि आप एक चले, आपको वो पाइप दो मीटर आगे ले गई, तो आपने टोटल उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हो उस डायरेक्शन की वेलोसिटी थ्री मीटर पर सेकंड हुई ना, और पाइप ऊपर जा रही है वो दो मीटर पर सेकंड हुई, हुई कि नहीं हुई? तो यहां पर क्या ऑब्जर्व कर रहे हो आप? फाइनल कंक्लूजन, फाइनल एग्जांपल भी देख लेते हैं।
जब पाइप सिर्फ आगे जा रहा था तो आपकी वेलोसिटी उसी डायरेक्शन में बढ़ गई, आपकी वन, पाइप की टू, टोटल हो गई थ्री। तो भाई सेम डायरेक्शंस में वेलोसिटी स्केलर की तरह ऐड हो रहे हैं। की ऑब्जर्वेशन पॉइंट, आपकी डायरेक्शन में, अ, जो वेक्टर, अ, जो वेक्टर क्वांटिटीज हैं, अगर दो vectors पैरेलल हैं, सेम डायरेक्शन में हैं, तो वो सिंपली ऐड हो जाते हैं। यूनिट सेम होने चाहिए, ये तो कॉमन सेंस है, ठीक है, अलग से नहीं बता रहा हूं मैं ये, ठीक है। <coughs> तो अ-, अगर वेक्टर सेम डायरेक्शन में है, they add like a scalar, they add like a scalar. और ये कोई रूल नहीं है यार, ये तो nature में दिख रहा है मुझे, ये कोई रूल थोड़ी है, ये nature में दिख रहा है। अगर मैं जिस रूम में खड़ा हूं, ठीक है, इस वक्त मेरी वेलोसिटी क्या है, अगर आप अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस से देखोगे तो आपको लगेगा मैं रेस्ट पर हूं, लेकिन अगर मैं आपको धरती के सेंटर में भेज दूं तो आपको नजर आएगा मैं तो रिवॉल्व कर रहा हूं, रोटेट कर रहा हूं। तो मेरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस इंपॉर्टेंट है, इसलिए शुरुआत होगी फ्रेम ऑफ रेफरेंस से। कैलकुलेशंस भी आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस से ही किया जाता है, क्योंकि ऑब्जर्वर बताएगा ना आपकी वेलोसिटी क्या है, जो दिख रहा है उसी वेलोसिटी को बस हम स्टडी कर रहे हैं और हमारे पास रिजल्ट आ गया। फाइनल रिजल्ट निकालने के लिए हमें पाइथागोरस और ट्रिग्नोमेट्री की जरूरत है, और वो करना कितना आसान है, हम टेंथ ग्रेड तक में सीख चुके हैं इन सब चीजों को, और उनके जरिए हम फाइनल वेलोसिटी और एंगल बता सकते हैं। यही है आपका वेक्टर क्वांटिटी और कुछ नहीं। <clears throat> और कुछ नहीं है। अब इसके अंदर थोड़ा सा और पार्ट आएगा, ठीक है, लेकिन वो चीज को समझने से पहले आपको इस बात को चाहे तो यहाँ पे वीडियो पॉज करो और फील करो इस चीज को, ठीक है। अब एक काम और करते हैं, चलो भाई आप आगे जा रहे थे ना वन की स्पीड से, एक काम करते हैं, पाइप को, पाइप को इस बार क्रेन पीछे लेकर जाएगी, ठीक है। एक और सिनेरियो बनाते हैं, पाइप को इस बार क्रेन वन मीटर पर सेकंड की स्पीड से पीछे लेकर जाएगी, ठीक है, और ये काम साइमल्टेनियसली हो रहा है, ठीक है। तो अब देखो आप एक मीटर आगे बढ़ रहे हो, पाइप एक मीटर पीछे आ गई, तो आपने कितना ट्रेवल किया, जीरो। आपने कितना ट्रेवल किया, आप यहां से यहां गए, लेकिन पाइप वापस यहां ले आई। लॉजिकली सोचो, ठीक है। और ये काम ऐसा नहीं हुआ कि आप पहले गए फिर पाइप लेकर आए, ये साथ में हो रहा है, यानी आप जितना आगे बढ़ रहे हो उस एक सेकंड के दौरान उतना पाइप पीछे आ, ले, लेकर आ रही है। तो आप मुझे कैसे नजर आओगे, रेस्ट में नजर आओगे। तो आपकी जो वेलोसिटी होगी उसको मैं बोलूंगा जीरो मीटर पर सेकेंड, काम खत्म, ठीक है, जीरो मीटर पर सेकंड बोलूंगा। और देखो हो गया मेरे पास काम। तो यहां पर थ्री, अ, क्या कहते हैं, एक की स्पीड से आप आगे जा रहे हो, एक की स्पीड से पाइप पीछे आ रहे हैं, तो हो गया आपकी final velocity, resultant velocity zero. आप एक की स्पीड से आगे जा रहे हो, पाइप दो की स्पीड से पीछे आ रहा है, ध्यान से सुनना, पीछे आ रहा है, ठीक है। जब आगे जा रहा था तब तो ऐड हो गया, पीछे आ रहा है तो सब्ट्रैक्ट हो गया। ये अनदर की पॉइंट है discovery जो हम अब nature से करने वाले हैं। तो आपने देखा कि आपका वेलोसिटी वेक्टर और क्रेन का वेलोसिटी वेक्टर वो पीछे आ रहा है, इनको जब हम ऐड कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, ऐड करने का मतलब यहां पर प्लस करना नहीं है, ऐड करने का मतलब यहां पर सिंबॉलिकली ये रिप्रेजेंट कर रहा है, जो थोड़ी देर पहले मैंने कहा था ना A vector plus B vector, ये सिंबॉलिकली बस ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये दोनों vectors, ये की पॉइंट है, ये दोनों vectors ऐड करने का मतलब यहां पर ये है कि ये दोनों vectors एक साथ ऑपरेट हो रहे हैं, जिसकी वजह से रिजल्टेंट मोशन प्रोड्यूस हो रहा है। तो इसका मतलब A vector plus B vector का मतलब ये नहीं है कि आप इन दोनों को ऐड कर रहे हो, यहां प्लस सिंबॉलिकली ये बोल रहा है कि ये दोनों vectors एक साथ साइमल्टेनियसली ऑपरेट हो रहे हैं या वर्क कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो रिजल्टेंट प्रोड्यूस हो रहा है that is your C vector, ठीक है। अगर मैं ए, आपके वेक्टर को ए वेक्टर लेता हूं, वो था वन मीटर पर सेकंड, ठीक है, और फिर मैं आपका यहां पर वेक्टर है तो भाई डायरेक्ट, अभी देखो अगर सिर्फ वन मीटर पर सेकंड लिखा है तो ऑब्वियसली यहां पर मुझे सिर्फ क्वांटिटी मैंने लिखी है, और अगर मैं आपकी वेलोसिटी को लिख दूं, आ, मतलब क्रेन की वेलोसिटी को लिख दूं वन मीटर पर सेकंड, ठीक है, और ऐड कर दूं, तो आप खुद सोचो ना मैं ये गलत कर रहा हूं, क्योंकि यहां डायरेक्शन का तो कोई लेना देना है ही नहीं, इसलिए मेरे से गलती हो रही है। मतलब ऐसे लिख के अगर मैं लिख दूं जीरो मीटर पर सेकंड तो ये गलत है, ये गलत है, क्योंकि भाई मेरे तो मैथमेटिक्स के फंडे ही हिल जाएंगे, फिर वन प्लस वन जीरो कैसे हो गया। लेकिन यहां पर अगर मैं इसके लिए, ठीक है, डायरेक्शंस के कुछ सिंबल्स बना लूं, ठीक है, और ये बोलूं कि यार मान लो एक्स, एक्स एक्सिस बोल देता हूं और इसको बोल देता हूं माइनस एक्स एक्सिस, इस तरह से अगर मैं कुछ सिंबल बना लेता हूं तो मैं कह सकता हूं भाई ये आगे जा रहा है, ये पीछे जा रहा है, प्लस बोल रहा है आगे जाना, माइनस बोल रहा है पीछे आना, इस वजह से ये फाइनली क्या हो गया आपका जीरो हुआ। तब आप लॉजिकल कनेक्शन लगाओगे one metre per second x minus one metre per second x में, और तब आपके पास आएगा जीरो मीटर पर सेकंड एक्स में। अब बना लॉजिकल आंसर। तो आपको यहां पर डायरेक्शन दिखाने की नीड पड़ रही है, ठीक है, खुद सोचो आपको डायरेक्शन दिखाने की नीड पड़ रही है, ठीक है। और अब देखो <clears throat> सारी कहानी हम लोगों को समझ आनी स्टार्ट हो गई। अब हम लोग vectors के रिप्रेजेंटेशन, नोटेशन, इन चीजों पर चलते हैं, ठीक है, लेकिन जो अभी तक बताया है वो पॉइंट आपके दिमाग में रहना चाहिए, ठीक है। अब ये चीज है, स्केलर की तरह लिख के हम ऐड नहीं करेंगे। ये जो प्लस सिंबल है और ये माइनस सिंबल है, ठीक है, इन दोनों का एक ही मतलब होगा, ठीक है। vectors के अंदर ए वेक्टर और B vector, A vector and B vector, इनके एक ही मतलब होंगे। इन दोनों के मतलब एक ही होगा, और वो एक मतलब क्या है, ये सिंबॉलिकली बता रहे हैं कि भाई दोनों में जो, अ, दोनों vectors ऑपरेट हो रहे हैं साइमल्टेनियसली। खुद सोचो, अगर आप इस क्रेन में थे, ठीक है, आपने एक मीटर खुद पहले ट्रेवल किया, फिर क्रेन आपको दो मीटर ऊपर लेके गया, फिर उसके बाद साइमल्टेनियस, साइमल्टेनियसली नहीं अलग से ऊपर लेके गया, तो मैं आपकी मोशन को ऐसे ही तो देखूंगा, पहले यहां जाते हुए फिर यहां जाते हुए, तो जो दिख रहा है वही बताऊंगा ना, जबरदस्ती थोड़ी आपका मोशन ऐसे कर दूंगा। लॉजिकली सोचो, हम यहीं पे तो गलतियां करते हैं, ऑब्जर्व नहीं करते हैं और बाद में पछताते हैं, ठीक है। अगर आपका मोशन हुआ फिर उसके बाद क्रेन का मोशन हुआ, तो ऐसा कोई रिजल्टेंट मोशन हुआ ही नहीं है, तो ऑब्जर्वर ये वाला मोशन थोड़ी बताएगा, ये मोशन तभी आएगा जब साइमल्टेनियसली काम होगा। तो ये दोनों का मतलब क्या हुआ, साइमल्टेनियसली वर्क करना, ठीक है। तो यहां पर एक्चुअली में सिर्फ एक ही सिंबल है प्लस का, तो माइनस कहां से आ गया, हमारी बुक्स में तो लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब देखो भाई यहां पर प्लस और माइनस का मतलब क्या हुआ, प्लस और माइनस का मतलब क्या हुआ, प्लस और माइनस का मतलब यहां पर डायरेक्शंस के साथ है, जो हम ऑलरेडी डिस्कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो इस चीज को देखना, हम vectors को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं पहले वो बताता हूं, फिर प्लस माइनस का मतलब बताता हूं। सिंपली जितनी उसकी मैग्नीट्यूड है उतनी लंबी लेंथ खींच दो, और जिस डायरेक्शन में वो जा रहा है, मान लो इधर जा रहा है तो इधर एरो बना दो, इधर जा रहा है तो इधर एरो बना दो। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, vectors को। सिंपल रिप्रेजेंटेशन है ज्योमेट्रिक फिगर एरो के साथ, और क्या है, कुछ भी नहीं है। अगर वेक्टर का मैग्नीट्यूड आपको हाफ करना है, इसकी लेंथ हाफ कर दो, काम खत्म। ये एरो क्या बता रहा है, डायरेक्शन, ठीक है, और इसकी लेंथ क्या बता रही है, मैग्नीट्यूड, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक समझ आ गया।
अब देखो ये मेरे पास मेरा, जब आप स्विमिंग कर रहे थे तो सिंपल लेते हैं, आपका जो वेलोसिटी ऑफ यू, आप यू ले लिया मैंने, वाई लिख देता हूं, वाई ओ यू, ये वेक्टर आपका इधर था, वेलोसिटी ऑफ रिवर वेक्टर इधर था, जिसकी वजह से जो फाइनल मोशन प्रोड्यूस हो रहा था उसका रिजल्टेंट मोशन यहां था, वेलोसिटी ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर। काम खत्म, कितना आसान सी चीज है, इन्हीं दोनों के कॉम्बिनेशन से तो ये बना है। तो फाइनल मोशन क्या होगा, ये वाला, ठीक है। तो इसको मैं रिप्रेजेंट कैसे करूंगा, रिप्रेजेंट यहां पर मैं लिख रहा हूं velocity of resultant vector is equal to simultaneous motion of velocity of u vector plus velocity of river vector. तो ये क्या है, रिप्रेजेंटेशन है। अब बारी आती है प्लस माइनस की, ठीक है। प्लस क्या बोलता है, जो दिशा आपने तय करी है, जो दिशा आपने तय करी है आगे जाने वाली, वो आपका प्लस हो गया, और उसके विपरीत जो दिशा है वो आपका माइनस होता है। जो दिशा आपने तय करी है वो प्लस है, उसके विपरीत जो दिशा है वो आपका माइनस है। तो अगर मैं कहूं कि आपका वेक्टर वेलोसिटी वेक्टर ये है, तो ठीक इसके विपरीत वाली जो दिशा है वो है velocity of u vector negative direction में, बट मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए। मैग्नीट्यूड बड़ा कर दिया तो मैं इसको कोई और नया वेक्टर का सिंबल दूंगा या नया वेक्टर का नाम दूंगा और कुछ नहीं, ठीक है। तो वो प्लस में लिखूंगा मैं। तो ये माइनस बस क्या बोल रहा है, ठीक है, आप इस माइनस को मत देखो। तो ये क्या बोल रहा है, वेलोसिटी ऑफ यू वेक्टर जो कि ऊपर की तरफ है, तो माइनस क्या बोल रहा है भाई, आपकी जो दिशा है ना उसके विपरीत। यहां पे प्लस माइनस सिंबल डायरेक्शंस के लिए यूज हो रहे हैं क्योंकि ये है ही डायरेक्शंस, ठीक है। ये क्या बोल रहा है, जहां वेलोसिटी ऑफ यू, आप कहां जा रहे हो, ऊपर, ठीक है, मतलब वाई डायरेक्शन में जा रहे हो, किस रफ्तार से, आ, जो भी आपकी रफ्तार थी थ्री मीटर पर सेकंड की रफ्तार से। तो माइनस क्या बोल रहा है, जहां जा रहे हो ना उसके अपोजिट डायरेक्शन में देखना मुझे, मैं उसी डायरेक्शन का वेक्टर हूं, यानी कि मेरा मैग्नीट्यूड, मेरा रफ्तार जो होगा वो थ्री मीटर पर सेकंड होगा और कुछ नहीं, ठीक है। मान लो, अ, नदी के बीचों बीच हो, आप इधर जा रहे हो थ्री मीटर पर सेकंड की स्पीड से, आपका दूसरा दोस्त इधर जा रहा है वो भी थ्री मीटर पर सेकंड की स्पीड से जा रहा है, तो आपकी डायरेक्शन को अगर मैंने प्लस बोला है तो इसकी डायरेक्शन को, क्योंकि ये आपकी डायरेक्शन का एग्जैक्टली अपोजिट है, इसलिए मैं इसको माइनस बोलूंगा। लेकिन अगर ये थोड़ा सा भी टिल्ट होगा तो माइनस वी यू वेक्टर करके लिखूंगा, तो ये गलत है, क्योंकि माइनस साइन जो है आपकी दिशा का ठीक अपोजिट डायरेक्शन होता है सिंबॉलिकली, और कुछ नहीं है ये, क्योंकि आपने क्या देखा था फ्रेम ऑफ रेफरेंस के लिए नंबर लाइन जब हमने स्टडी करी थी, अगर ये प्लस एक्स प्लस डायरेक्शन है तो ठीक उसके ऑपोजिट साइड वाली डायरेक्शन आपकी माइनस डायरेक्शन थी, और क्या था। और इसी से तो हमने फ्रेम ऑफ रेफरेंस बनाया था कि भाई इसको भी प्लस ले लो, इसको माइनस कर दो, और हमारे कोऑर्डिनेट्स चारों क्वाड्रेंट में अलग अलग आएंगे, जिससे हम ये बता पाएंगे कि कहां पर आप एग्जिस्ट कर रहे हो राइट नाउ। कितना ब्यूटीफुल है ना मैथमेटिक्स के जरिए नेचर से बात करना और नेचर के लॉस को डिस्कवर करना, और कितना आसान भी है, ठीक है। तो देखो माइनस का मतलब क्या है, आप जिस दिशा में देख रहे हो उसके विपरीत दिशा में जाना, ठीक है, कहां जाना, विपरीत दिशा में जाना। और हाँ, ये लेक्चर लंबा हो रहा है लेकिन ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके लिए माफी चाहूंगा लंबा होने के लिए, लेकिन एक बार बेस रेडी, सब कुछ आसान, सब कुछ आसान। आपके physics का पहला बेस तो यही है, ठीक है। सो देखो माइनस आपको समझ आया, तो अगर मैं इस मोशन और इस मोशन को देख रहा हूं, ठीक है, तो ये रहा मेरा रिजल्टेंट वेक्टर, और आपका दोस्त इस डायरेक्शन को हटाता हूं, आपका दोस्त अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में इधर जा रहा है तो भाई उसका रिजल्टेंट मोशन इधर नजर आएगा, और सिंपल सी चीज है, और है ही क्या, तो भाई उसकी डायरेक्शन जो होगी, अब आप ये मत कह देना कि भाई ये वेलोसिटी ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर है तो इसको माइनस लगा दो ना, ये माइनस तब होता जब आपका रिजल्टेंट मोशन ठीक इसके अपोजिट आता। तो माइनस कब आएगा? जब एक वेक्टर को आपने डायरेक्शन डिफाइन कर रखी है और उसके विपरीत डायरेक्शन में उसी वेक्टर के मैग्नीट्यूड जितना आप शो कर रहे हो तो माइनस वेक्टर लगाओ, वरना इसको कोई और वी आर डैश लिख के प्लस सिंबल के साथ रहने दो, ये माइनस नहीं है, ठीक है। अगर मान लो ये मैग्नीट्यूड और ये मैग्नीट्यूड सेम है तो यहां लिखना माइनस वी आर वेक्टर, लेकिन अगर इसका मैग्नीट्यूड और बड़ा है तो भाई इसको कुछ और सिंबल दो, वी आर डबल डैश करके कोई और सिंबल दो, प्लस के साथ ही रहेगा, ठीक है। क्यों रहेगा? अब भाई ये तो आपने बड़ी बात, प्रॉब्लम वाली बात कर दी कि भाई लोग अलग-अलग डायरेक्शन में जाएंगे तो भाई हर चीज की क्या हम इस तरह से डायरेक्शन प्लस माइनस में तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसका भी सॉल्यूशन, ये प्रॉब्लम जैसे आपने सोची वैसे ही पुराने समय में लोगों ने सोची होगी और उन्होंने कहा डायरेक्शंस का झंझट को खत्म करते हैं, ये तो सिर्फ रिप्रेजेंटेशन के लिए है। तो अगर आपके पास कभी आए कि आपके पास ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है और आपको बताना है A vector plus B vector, ठीक है, तो वो इस तरह से होगा। रिप्रेजेंटेशन प्लस का मतलब है ये दोनों साथ काम कर रहे हैं। लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि बताओ अगर A vector minus B vector निकालना हो तो कैसे निकालोगे, तो जो बी वेक्टर है ठीक उसके अपोजिट डायरेक्शन में चले जाओ, ठीक उसके अपोजिट डायरेक्शन में, भाई इतना लेंथ है, इतना लेंथ यहां पर है, ये रहा पॉइंट, और ठीक उसके अपोजिट डायरेक्शन में ये खिंच गया मेरा माइनस बी वेक्टर। माइनस का मतलब घट नहीं रहा है, माइनस का मतलब है बी वेक्टर की डायरेक्शन के ठीक अपोजिट का डायरेक्शन। तो ये वाला वेक्टर और ये वाला वेक्टर एक साथ काम करेंगे, यानी कि ए वेक्टर प्लस ये कौन सा वेक्टर है, माइनस बी वेक्टर है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, देखो एक ही सिंबल यूज हो रहा है प्लस साइमल्टेनियसली वर्क करने के लिए, और इन दोनों की वजह से जो रिजल्टेंट निकलेगा वो आपका क्या होगा, ये वाला होगा, ठीक है। अभी ऑब्जर्व करेंगे फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे थोड़ा और, तो हमें और ज्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी। ये वाला होगा, तो ये बन गया आपके पास A vector minus B vector. अब आप खुद ऑब्जर्व कर लो कि क्या इसका मैग्नीट्यूड और इसका मैग्नीट्यूड सेम होगा, जवाब है नहीं, लेकिन हर बार नहीं, हर बार नहीं, ठीक है। अगर आपका ए वेक्टर ऐसे है, बी वेक्टर ऐसे है, तो माइनस बी वेक्टर ऐसे होगा। अब आपका मैग्नीट्यूड सेम होगा, अब आपका मैग्नीट्यूड सेम होगा, यस और नो, ठीक है। तो सोचने का खेल है, हमें कहानी समझ आ गई है, ठीक है। ये है बी वेक्टर, ये है माइनस बी वेक्टर, ये है ए वेक्टर, ये है A vector plus B vector, ये है A vector minus B vector. तो इस वक्त A vector plus B vector और A vector minus B vector के मैग्नीट्यूड्स इक्वल होंगे। इसके ऊपर क्वेश्चंस भी आ चुके हैं, लेकिन हम बैठ के फॉर्मूले घिसते रहते हैं, दस सेकंड के क्वेश्चन को हम दस मिनट तक करते हैं। तो भाई ऐसा करने की जरूरत नहीं है, nature से बात करो, सारे जवाब आपको फील हो चुके होंगे, और जब आप उसके बारे में जानते होंगे तो आपको इन एग्जाम्पल्स के लिए अलग से सोचना नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप जानते हो कि इनका मतलब क्या है। अब इन vectors के अंदर हमने क्या देखा कि यार हर जगह का सिंपल सा सॉल्यूशन निकल कर आ रहा था। आप भाई सेम डायरेक्शन में स्केलर की तरह ऐड करो, पॉइंट नंबर वन की पॉइंट्स, सेम डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में जो vectors हैं, same direction vectors added like scalar.
ठीक है, और जो आपके परपेंडिकुलर vectors हैं वो अपना काम अलग-अलग करते हैं, ठीक है। अगर दो vectors एकदम एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, ठीक है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, तो यहाँ कोई एडिशन सब्ट्रैक्शन नहीं हो रहा है। लेकिन अगर कोई वेक्टर, कोई वेक्टर मान लो फाइनल वेक्टर इस तरह से है, ठीक है, वो ऊपर भी जा रहा है, ये दूसरा वेक्टर है, ये ऊपर भी जा रहा है, आगे भी जा रहा है, तो इसमें यहाँ पर जो फाइनल वेलोसिटी होती है वो बढ़ जाती है, यहाँ की इतनी रहती है, तो रिजल्टेंट वेक्टर हमारे पास कुछ इस तरीके से आता है, हाँ या ना आता है। तो हमने कहा कि चलो यार एक बार इसी को स्टडी करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। तो हमने क्या किया, एक रेक्टेंगुलर पार्क लिया, ठीक है, इस पार्क में एक बच्चे की मोशन को डायगोनली ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया। वो इस तरह से मूव करते हुए यहाँ पर जा रहा है, ठीक है। अब हमने देखा कि यार उसकी जो वेलोसिटी है वो इस डायरेक्शन में है, ठीक है, लेकिन अगर मैं उसके एक्स में ट्रेस करूँ, जब वो यहाँ पहुँचा तो वो एक्स में यहाँ पहुँचा और वाई में यहाँ पहुँचा, जब वो यहाँ पहुँचा तो एक्स में यहाँ, वाई में यहाँ, जब वो यहाँ पहुँचा तो एक्स में यहाँ, वाई में यहाँ, जब वो यहाँ पहुँचा तो एक्स में यहाँ, वाई में यहाँ, ठीक है, पहुँचा। अब इस ऑब्जर्व, ये ऑब्जर्वेशन है, कोई रूल नहीं है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि भाई जो एंगल आपको पता है 37 डिग्री, उसी को लेके चलते हैं, ठीक है। अभी उसने 5 मीटर ट्रेवल किया, ठीक है, उसने 5 मीटर ट्रेवल किया, ठीक है, तो अब उसने 5 मीटर ट्रेवल किया तो एक्स में भी ध्यान से देखना, वो पैरेलली एक्स कोऑर्डिनेट भी बढ़ रहा है उसका, क्योंकि हम तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से उसका बताते हैं। तो राइट now उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा और राइट now उसका वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, हम वो देखते हैं। तो भाई यहाँ पर 5 मीटर मुझे पता है, एंगल मुझे पता है, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट निकालता हूं किसकी मदद से, अपने डाटाबेस ट्रिग्नोमेट्री की मदद से, ठीक है। तो sine 37 degree is equal to Y coordinate upon में हाइपोटेनस विच इज 5। तो साइन 37 की वैल्यू यहाँ पर कितनी होती है, साइन 37 की वैल्यू होगी थ्री अपॉन फाइव, तो ये वैल्यू आती है थ्री अपॉन फाइव, फाइव से फाइव गया, वाई की वैल्यू कितनी आ गई 3 मीटर। उसी तरीके से कॉस 37 का इस्तेमाल करूँगा मैं, एक्स अपॉन में 5 जो कि चार बटा पांच के बराबर होता है, तो एक्स की वैल्यू आ गई 4 मीटर। अब देखो, अब देखो, और इस परिस्थिति को अभी तक जितनी परिस्थितियाँ देखिए उसका रिवर्स करके देखो। अभी आप खुद 5 मीटर पर सेकंड की स्पीड से जा रहे हो, लेकिन अब सोचो कि आप आगे 4 मीटर पर सेकंड की स्पीड से जा रहे हो और क्रेन 3 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ऊपर जा रही है, तो भी तो मुझे यही मोशन नजर आएगा। मैथमेटिकल ऑब्जर्वेशन, ठीक है, nature से बात कर रहे हैं। तो मैं आपकी इस 5 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार को इस तरह से कहूँ कि भाई मैं इसको बोल देता हूँ वेलोसिटी इन एक्स डायरेक्शन, इसको बोल देता हूँ वेलोसिटी इन वाई डायरेक्शन, तो आपका जो रिजल्टेंट मोशन है उसको मैं लिख सकता हूँ velocity of x vector plus velocity of y vector is equal to velocity of u, क्योंकि यही तो हमने खोजा है। लो भाई, आपका वेक्टर अगर आप एक्स और वाई में नहीं जा रहे हो, आप किसी एक फिक्स डायरेक्शन में जा रहे हो, तो आपके वेक्टर को मैं एक्स में और वाई के वेक्टर में आसानी से तोड़ सकता हूँ। और इसलिए हमने क्या किया कि एक्स डायरेक्शन वाई डायरेक्शन। अब बार बार मैं ये लिखूं, अब वेलोसिटी ऑफ एक्स को मैं कैसे लिखूँगा, 4 metre per second in x direction, ठीक है, और इसको लिखूँगा 3 metre per second in Y direction. Y direction तो बतानी है, तो इसके लिए हमने क्या किया, हमने कहा यार vectors जो है स्केलर की तरह ऐड होते हैं सेम डायरेक्शन में, ठीक है, नो प्रॉब्लम। और हमने एक वेक्टर को जो एक, एक ही डायरेक्शन में जो आप जा रहे थे उसको एक्स और वाई में तोड़ लिया। अब बार बार इतना लंबा लिखूं एक्स डायरेक्शन वाई डायरेक्शन, एक काम करते हैं वन का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं? वन का यूज करते हैं। तो हमने कहा कि भाई एक्स डायरेक्शन में जा रहे हो ना, आज से हम इसको बोलेंगे आई कैप। इतना लंबा लिखने की जगह हम क्या बोलेंगे इसको, 4 metre per second in I cap और 3 metre per second in Y direction को हमने बोल दिया जे कैप। कैप का मतलब है यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर पे भी अभी हम आएँगे, ठीक है। लेकिन अभी देखो आप एक्स में जा रहे हो 4 metre per second I cap, यानी कि ये क्या बोल रहा है, एक्स डायरेक्शन में आपकी वेलोसिटी है, और ये क्या बोल रहा है, वाई डायरेक्शन में आपकी वेलोसिटी। तो अब इस चीज को मैं अगर सिर्फ 4 मीटर पर सेकंड और 3 मीटर पर सेकंड लिखूँगा तो गलत है, ठीक है। तो मैं कैसे लिखूँगा, 4 metre per second I cap plus 3 metre per second J cap. अब ये सही है, that is velocity of U vector. क्योंकि अब आप क्या करोगे, आपको पता है ये एक्स दिशा की वेलोसिटी है, ये वाई दिशा की वेलोसिटी है, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, पाइथागोरस ही तो लगाओगे। आपने सिंपली एक वेक्टर को एक्स और वाई में तोड़ लिया, क्योंकि आप तोड़ सकते हो, ठीक है। आपने तोड़ लिया, vectors आपके सिंपली ऐड हो जाएँगे, ठीक है। आपने उनको तोड़ा, लास्ट में पाइथागोरस किया, फाइनल रिजल्ट निकाला, काम खत्म। अब एक बार एग्जाम्पल देख लो, ठीक है, रियल लाइफ एग्जाम्पल देख लो, आप खुद समझ जाओगे, ठीक है। अब इस एग्जाम्पल को देखते हैं, आई जे आपको समझ आ गया। जेड डायरेक्शन में हम लोग के कैप बोलते हैं, ठीक है। अब मान लो कि आप इधर जा रहे हो, ठीक है, आप इधर जा रहे हो, ठीक है। अब मैं आपका वेलोसिटी वेक्टर लेता हूँ और ये एंगल मैं थीटा बोलता हूँ। तो अब जो ये एक्स वेलोसिटी है, वाई वेलोसिटी है, वो कैसे निकालेंगे, तो वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो मान लो आपने यहाँ से यहाँ ट्रेवल किया, तो उस साइमल्टेनियसली आपने एक्स में यहाँ से यहाँ ट्रेवल किया और साइमल्टेनियसली आपने वाई में यहाँ से यहाँ ट्रेवल किया। तो ये जो लेंथ है, इसका ये वाली लेंथ कैसे बताओगे आप, सिंपली ये लेंथ आपको पता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका बेस, यानी कि एक्स लेंथ हो गया, ये वाई लेंथ हो गया। तो एक्स अपॉन में हाइपोटेनस, ये आपको पता है, एक्स अपॉन में hypotenuse is equal to cos theta. तो एक्स आपके पास क्या आ गया, एच कॉस थीटा। वाई क्या आ गया आपके पास, वाई अपॉन में h is equal to sine theta. Trigonometry tenth में क्यों पढ़ी थी हमने, तो वाई आ गया आपके पास एच साइन थीटा, ठीक है। और लो आपके पास यहाँ पर इन्हीं को बोला जाएगा आगे से कंपोनेंट्स ऑफ वेक्टर। नाम दे दिया ना भाई, discovery करी, अब बारी है नाम देने की, तो हमने नाम दे दिया। और यहाँ पर अगर अब मैं कहूँ कि ये आपका वेलोसिटी वेक्टर है, ठीक है, और फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से एक्स डायरेक्शन ये है, तो इस डायरेक्शन में है v cos theta vector, इस डायरेक्शन में है v sine theta vector. ये हो गए आपके कंपोनेंट्स, काम खत्म। करके देख लो, v square cos square theta plus v square sine square theta, v square common आएगा, cos square theta plus sine square theta, Pythagoras से 1 हो जाएगा, और फाइनली आपके पास v ही आया। तो अब आप कंपोनेंट्स बनाना भी सीख गए। और अब देखो सेम डायरेक्शन में वेक्टर स्केलर की तरह ऐड होते हैं, आप उनको कंपोनेंट्स के फॉर्म में लिख सकते हो। तो इस v vector को मैं कैसे लिखूँगा, v vector को मैं लिखूँगा मैग्नीट्यूड v cos theta, अभी तो वेक्टर के फॉर्म में लिखा है, लेकिन अब मैं यहाँ पर लिख दूँगा I cap plus v sine theta j cap, ठीक है। अब ये मैं ले लेता हूं वेलोसिटी वन, ठीक है, तो मैं यहां पर v one vector is v one v one, काम खत्म, ठीक है। तो अभी इसके कंपोनेंट्स हटा देता हूं मैं, ठीक है, कंपोनेंट्स एक बार हटाता हूं। अब इसी के साथ साइमल्टेनियसली एक और, मान लो आप इस डायरेक्शन में तैर रहे हो, ठीक है, और पानी जो है, पानी जो है मान लो वो, अ, इस डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है, तो ये बन गया आपके पास वेलोसिटी ऑफ रिवर। तो ये वेलोसिटी ऑफ वन यानी आपकी वेलोसिटी, ये वेलोसिटी ऑफ रिवर वेक्टर ले लिया मैंने कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब according to my frame of reference, मेरे फ्रेम ऑफ रेफरेंस को देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये रहा मेरा फ्रेम ऑफ रेफरेंस, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आपका जो, अ, कंपोनेंट है वो निकल गया। भाई एंगल, एंगल कैसे नापोगे, फ्रेम ऑफ रेफरेंस से नापोगे। तो इधर आपकी वेलोसिटी आ गई वी वन कॉस थीटा, इधर आ गई आपके पास वी वन साइन थीटा, जो कि आप थोड़ी देर पहले निकाल चुके हो। वही काम आप इस वेक्टर के साथ भी कर सकते हो। तो भाई यहां पर देखो एक्स में तो आप आगे जा रहे हो, लेकिन वाई में आप नीचे आ रहे हो। एक्स में आगे जा रहे हो, वाई में नीचे आ रहे हो। और एंगल निकालने के लिए आप हमेशा किसका इस्तेमाल करोगे, ध्यान से समझना, एंगल निकालने के लिए आप किसका इस्तेमाल करोगे, आप हमेशा इस्तेमाल करोगे किसका, अपने रेफरेंस लाइन का, यानी एक्स एक्सिस का इस्तेमाल करोगे। तो ये एंगल ले लिया मैंने फाई, ठीक है, क्या ले लिया मैंने, फाई ले लिया। तो वी आर कॉस फाई, तो इधर हो गया वी आर कॉस फाई, और इधर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड है v r sine phi. Point to be noted, ये है वी आर कॉस फाई, ये है वी आर साइन फाई। अब हमने ये डायरेक्शन किसको दिया है, एक्स को और वाई डायरेक्शन को दिया है। तो अब क्योंकि देखो वाई के अपोजिट में भी आ रहा है, भाई वाई डायरेक्शन क्या है, ये वाली, बट ये कहां है, उसके अपोजिट है। तो हमने कहा चलो फर्दर प्रोग्रेस करते हैं। जिस डायरेक्शन को आपने प्लस दे दिया है, अभी ये वाली डायरेक्शन ठीक उसके विपरीत है, तो उसको माइनस दो। तो अगर, अ, पॉजिटिव एक्स एक्सिस है तो पॉजिटिव आई कैप, ठीक है, नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ है तो negative I cap, positive Y direction में है तो positive J cap, negative J cap opposite direction में, जेड डायरेक्शन में है पॉजिटिव में तो positive K cap, negative K cap. तो अब निकालो इसकी वेलोसिटी, तो भाई वेलोसिटी हम लिख देते हैं, velocity of R vector is V R cos phi, V R cos phi. दिख रहा है कौन सी डायरेक्शन में जा रही है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे जा रहा है, आई कैप प्लस, ये प्लस कौन सा है, सिंबॉलिक प्लस है, इन दोनों नंबर्स को आप ऐड नहीं करोगे, सिंबॉलिक है मतलब ये दोनों साइमल्टेनियसली हो रहे हैं। V R cos phi I cap और वी आर साइन फाई, ठीक है, वी आर साइन फाई, ठीक है, कौन सा कैप लगाऊंगा, ये देखो नेगेटिव वाई डायरेक्शन में जा रहा है, तो यहां लिख दूंगा मैं माइनस जे कैप। और अब इस माइनस को मैं यहां ले आता हूं, ठीक है, क्योंकि इसका मतलब भी तो यही हुआ ना, जिस दिशा में ये जा रहा है इस रफ्तार से, ये उसके अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब इतनी रफ्तार से वाई में वो आगे बढ़ रहा है, पैरेलली साइमल्टेनियसली इतनी रफ्तार से वो उसको पीछे लेकर आ रहा है। तो भाई ये देखो ये आगे जा रहा है, ये पीछे जा रहा है, प्लस माइनस डायरेक्शंस होते हैं, क्लियर कनेक्शन यहां से हमें मिल गया। अब क्योंकि मैंने यहां माइनस लगा दिया है तो इसको मैं प्लस कर दूंगा कि भाई वाई डायरेक्शन है लेकिन आगे माइनस है, उसके विपरीत हो गया, काम खत्म। और अब इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा उसको देखो, ठीक है, मान लो ये वो लेंथ है जो इन्होंने टी टाइम में कवर करी है, तो आपको जो रिजल्टेंट मोशन मिलेगा वो कुछ ऐसे मिलेगा। ये मैं कैसे बता पा रहा हूं कि ऐसा ही मिलेगा, तो इसको भी आप ऑब्जर्व करो। तो भाई मान लो ये वो लेंथ है जो टी टाइम में कवर करा, तो भाई एक्स में आप कहां पहुंच गए, यहां पहुंच गए, इतना लेंथ आपने कवर किया। ये दोनों vectors एक साथ चल रहे हैं, कैसे चल रहे हैं, एक साथ चल रहे हैं, ठीक है। तो जितने समय में आपने ये ट्रेवल किया, इस रफ्तार की वजह से पानी आपको इतना और आगे ले गया, हाँ या ना, ले गया, ठीक है। आप अपने वाई डायरेक्शन की रफ्तार की वजह से इतना ऊपर गए, लेकिन इसने आपको उतना ही नीचे ले आया। कितना नीचे ले आया, इतना नीचे ले आया, तो इतने में से इतना आप माइनस ही करोगे रियलिटी। तो आपकी करंट पोजीशन क्या है, ये रही, ठीक है। तो अब देखो ये लेंथ प्लस ये लेंथ, यानी कि स्केलर्स की तरह ये ऐड हो जाएंगे, और ये देखो ये ऊपर जा रहा है इसलिए प्लस है, ये नीचे आ रहा है इसलिए ये माइनस है, इसलिए ये दोनों सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। तो फाइनल आपके पास क्या आएगा कि भाई आपने ये लेंथ ट्रेवल करी है टी टाइम में और ये लेंथ ट्रेवल करी है वाई में टी टाइम में, इन दोनों को मतलब लेंथ को टाइम से डिवाइड कर दोगे तो आपकी रिजल्टेंट वेलोसिटी आ जाएगी। तो वही वेलोसिटी आपकी क्या होगी कि भाई we one cos theta, मान लो ये लेंथ ए था, ये लेंथ बी था, ठीक है, ए अपॉन में टी क्या है आपके पास, यही तो है, ठीक है, बी अपॉन में टी क्या है आपके पास, बी अपॉन में टी यही तो है। और जब आप इन दोनों लेंथ को ऐड कर दोगे ए प्लस बी अपॉन में टी, तो ये ए अपॉन में टी प्लस बी अपॉन में टी के बराबर है, यानी बस वेलोसिटीज को जैसे आप लेंथ ऐड कर रहे हो उसी तरह से वेलोसिटीज को ऐड कर दो, काम हो गया। तो रिजल्टेंट, यहां पे मैं रिजल्टेंट लिखता हूं, ठीक है, रिजल्ट, रिजल्ट लिख देता हूं, चलो वो क्या होगा, V one cos theta plus V R cos phi I cap, ठीक है, प्लस पहले इसका लिख लेता हूं V one sine theta minus V R sine phi, ठीक है, कौन सी दिशा में, जे दिशा में, ये आई दिशा में। लो भाई आ गया मेरे पास मेरा एंड रिजल्ट। ये है मेरी एक्स डायरेक्शन की वेलोसिटी रिजल्टेंट की, ये है मेरी वाई डायरेक्शन की वेलोसिटी रिजल्टेंट की। और अब जो मेरे को दिख रहा है मैं तो उसी की डायरेक्शन बताऊंगा ना, ठीक है। रिजल्टेंट क्या है मेरा, ये वाला है, तो भाई इसकी डायरेक्शन मैं लिखता हूं अल्फा। अब यहां पे अल्फा है, परपेंडिकुलर वैल्यू है, बेस वैल्यू है, तो मैं लिखूंगा यहां पर भाई जो दिख रहा है वही लिखूंगा। टैन अल्फा क्या होगा मेरे पास, टैन अल्फा होगा परपेंडिकुलर टू बेस, यानी कि ये रहा v one sine theta minus v R sine phi divided by base, base ये रहा v one cos theta plus v R cos phi. जो इसका रिजल्ट आएगा, अपने डाटाबेस में जाऊंगा, अल्फा की वैल्यू बता दूंगा, डायरेक्शन मिल गया, मैग्नीट्यूड निकालना है तो भाई ये एक्स की वेलोसिटी है, ये वाई की वेलोसिटी, और ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं जो राइट एंगल ट्रायंगल बनाएंगे। इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर का under root, that is your answer. काम खत्म। अगेन लंबा हुआ है, माफी चाहता हूं, लेकिन हम एंड पे आ गए हैं। अब इसके अगले वीडियो में हम लोग बस ट्रायंगल लॉ, पैरेललोग्राम लॉ, वो तो ऑलरेडी हो गए हैं, ठीक है, अभी दिखा देता हूं, डॉट प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट, इनको स्टडी करेंगे। लेकिन ये है आपकी vectors की रियलिटी। vectors के साथ जुड़ना कोई मुश्किल काम नहीं है। एक परिस्थिति थी कि भाई डायरेक्शन के साथ जब हम एडिशन कर रहे हैं तो उसको कैसे समझा जाए, वो हम लोगों ने समझ लिया। It's that easy, इतना आसान है ये, इतना ज्यादा आसान है ये, ठीक है, और आपको नजर आ भी रहा होगा, ठीक है। अब देखो एक लास्ट एग्जांपल और फिर इस चीज को हम लोग फिनिश करते हैं, ठीक है। अब मान लेते हैं कि भाई आप यहां पर, अब मैं आपको फाइनली दिखाता हूं, सेम डायरेक्शन वाले ऐड होते हैं, तो मैं यहां पर बोलता हूं कि भाई एक पर्सन है जिसकी वेलोसिटी वेक्टर मैंने यहां पे लिखा three I cap plus four J cap minus seven K cap, के कैप मतलब मैं जेड में भी ले रहा हूँ, थ्री डी में चल रहे हैं हम लोग, ठीक है। ये वेलोसिटी ऑफ ए वेक्टर है, ये वेलोसिटी ऑफ बी वेक्टर है, that is two I cap minus two I cap plus seven J cap, ठीक है, प्लस एटीन के कैप, ये इसकी वेलोसिटी है। मतलब मान लो ये एक पर्सन है, अब दूसरा पर्सन तो देखो दो पर्सन मिलके, ये तो रियल एग्जांपल हुआ ही नहीं, दो पर्सन मिलके कभी रिजल्टेंट नहीं ला सकते हैं। ये पर्सन की वेलोसिटी है, ये दूसरा, ये जिस प्लेटफॉर्म पे ये खड़ा है उस प्लेटफॉर्म की वेलोसिटी है। मान लो ये ऐसा समझो एक कार्गो प्लेन जा रहा है, बहुत बड़ा सा कार्गो प्लेन है, उस प्लेन के अंदर जो फ्लोर है उस फ्लोर पे आपकी वेलोसिटी ये है, ठीक है, सीढ़ियां भी बनी है तो आप ऊपर भी जा रहे हो, सॉरी नीचे बेसमेंट की तरफ जा रहे हो, माइनस में है ना, नीचे जा रहे हो, लेकिन प्लेन अपनी रफ्तार इस डायरेक्शन के हिसाब से चल रहा है। तो आ-, एक बाहर से बंदा आपको देख रहा है तो उसको आपकी वेलोसिटी कैसी नजर आएगी? आप एक्स में एक सेकंड बाद तीन मीटर आगे जाओगे, लेकिन प्लेन की वजह से दो मीटर पीछे आ जाओगे, तो एक्स में आपकी रफ्तार कितनी होनी चाहिए? One metre per second I cap, ठीक है। वाई में आप चार मीटर आगे बढ़ रहे हो, प्लेन सात मीटर आगे बढ़ रहा है, तो भाई मेरे लिए तो आप ग्यारह मीटर आगे बढ़ गए, तो वाई में मैंने देखा ग्यारह मीटर पर सेकंड जे कैप, ठीक है। जेड में आप सात मीटर नीचे आ रहे हो, लेकिन प्लेन अट्ठारह मीटर ऊपर चला गया, तो मेरे को आप ग्यारह मीटर ऊपर जाते हुए नजर आओगे, ठीक है। के कैप कहाँ जा रहे हो? ऊपर जा रहे हो, प्लस इसमें कहाँ जा रहे हो? जहां वाई के प्लस लिया वहां जा रहे हो, ये भी प्लस है, that is your resultant velocity. इसी चीज को तो हम इतनी देर से बस एक्सप्लोर कर रहे थे, एज सिंपल एज that, काम खत्म, ठीक है, आपका काम हो गया। थ्री डी जब पढ़ लोगे तो इसके भी डायरेक्शंस निकालने आ जाएंगे। तो अभी आपके लिए physics में सिर्फ टू डी है, ठीक है, तो टू डी के डायरेक्शन बताता हूं, थ्री डी वाला भी बताऊंगा मैं। मैथ्स में आपका थ्री डी चैप्टर आएगा, वहां पर इस चीज को वापस लेकर आया जाएगा और वहां पर इसके डायरेक्शंस को मैं बताऊंगा। इन दी एंड मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बताना और कुछ नहीं, थ्री डी में भी मैग्नीट्यूड पाइथागोरस ही बताएगा, बस वहां डायरेक्शन बताने का एक अलग तरीका होता है। इसलिए पहले हम मैथमेटिक्स में, अ, थ्री डी ज्योमेट्री को पढ़ेंगे, उसके बाद डायरेक्शन को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब मान लो यही है, तो सिंपल रिजल्टेंट वेलोसिटी कैसे होगी आपके पास, ठीक है। अब खुद देखो, तीन मैग्नीट्यूड का एक्स में बना लो, एक मैग्नीट्यूड, दो मैग्नीट्यूड, तीन मैग्नीट्यूड, और माइनस दो पीछे ले आओ, एक और दो, तो आपका यहाँ मैग्नीट्यूड क्या आया एक्स में वन मीटर पर सेकंड आगे, ठीक है। चार मीटर बनाओ, एक दो तीन चार, फिर सात बनाओ, एक दो, ज्यादा पास हो गया, दो तीन चार पांच छह सात, ठीक है। तो भाई यहां से यहां तक का आपका फाइनल आएगा, तो ये रहा आपका रिजल्टेंट। तो देखो एंगल आपका कुछ इस तरीके से आएगा, बड़ा एंगल आएगा, ठीक है, बड़ा एंगल आएगा। तो ये होगी आपकी रिजल्टेंट वेलोसिटी। कैसे, वाई में तो एक ही मीटर जाते हुए दिख रहे हो, एक मीटर, लेकिन उसी एक सेकंड में आप एक्स में मुझे ग्यारह मीटर जाते हुए दिख रहे हो, तो वन इज टू इलेवन का रेशियो हो गया एक्स वाई में, इसीलिए तो ये छोटा है और ये बड़ा है। यही तो है आपका एंगल बताना है भाई, एंगल बताना है, कहां जा रहे हो, ये क्या है, परपेंडिकुलर है, ये क्या है, बेस है। टैन थीटा लिखो, ग्यारह बटा एक करो, जिस एंगल पर ये आंसर आता है वही आपका एंगल है। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का यूज करोगे, वैसे भी ये सब वैल्यूज तो हम याद करते नहीं है और ट्रिग्नोमेट्री वैल्यूज याद करने के लिए नहीं बनी थी, डाटाबेस के लिए बनी थी। डाटाबेस उठाओ, आंसर निकालो, ठीक है। रिजल्टेंट वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड बताना है, पाइथागोरस का इस्तेमाल करो, राइट एंगल ट्रायंगल में हम वैसे भी ट्रांसफॉर्म करना सीख गए हैं। तो वन और ग्यारह, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, वन का स्क्वायर वन का अंडर रूट यानी कि अंडर रूट एक सौ बाईस मीटर पर सेकंड आपकी रिजल्टेंट वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड होगा, एंड दैट्स इट।
काम खत्म, ठीक है। और आपका काम यहाँ पर हो गया। अब पैरेललोग्राम लॉ, ट्रायंगल लॉ, ठीक है, वो आप एक बार खुद ही देख लेना, ठीक है, क्योंकि उसमें कुछ है नहीं। सिंपल सा लॉजिक है कि भाई ये रहा आपका एक वेक्टर, ठीक है, ये रहा आपका दूसरा वेक्टर, ठीक है, ये दोनों साइमल्टेनियसली काम करेंगे। अब जिस चीज को आप अभी वैल्यूज से लिख रहे थे उनको आ, सिंबल्स के साथ लिख लो। ये रहा आपका C vector which is A vector plus B vector. अब आपको बताना है कि इनके रिजल्टेंट वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होगा। अब बारी आती है मैग्नीट्यूड के सिंबल के लिए। तो अगर आपने कोई वेक्टर लिखा है, डायरेक्शंस के साथ लिखोगे, उसके आगे मॉड सिंबल लगा दो, तो ये है आपका मैग्नीट्यूड का सिंबल, ठीक है, बस और कुछ नहीं, मैग्नीट्यूड का, यानी कि आपको सिर्फ अब क्वांटिटी बतानी है, डायरेक्शन नहीं, ठीक है। तो सी का मैग्नीट्यूड निकालते हैं लॉजिकली सिंपल। आप सबसे पहले कैलकुलेशन करने के लिए क्या बनाओगे, फ्रेम ऑफ रेफरेंस बनाओगे। तो आपने frame of reference easy calculation के लिए ऐसे बनाया कि ए वेक्टर जो है आपकी एक्स एक्सिस पर आ गया, ठीक है, क्योंकि आप चूज कर रहे हो ना, आप ए वेक्टर की डायरेक्शन में देखना स्टार्ट कर दो, लो भाई कर दिया, अगर नहीं किया तो वो भी हम करके देख लेंगे। तो आपके लिए ए और बी वेक्टर के बीच में जो एंगल आ गया दैट इज योर फाई, ठीक है। लेकिन आपको सी वेक्टर बताना है, आपको कौन सा वेक्टर बताना है, सी वेक्टर बताना है, तो इसका एंगल है अल्फा, ठीक है। जो वेक्टर बता रहे हो एंगल तो उसी का बताओगे ना। ए और बी के बीच में एंगल फाई है, ठीक है। अब आप कहोगे ये एंगल क्यों नहीं लिया, तो एंगल्स हमेशा आप अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से लेते हो। तो भाई ए इधर जा रहा है, इसके फाई एंगल पर बी है यहाँ पर, इसके फाई एंगल पर बी है यहाँ पर। मेरी मर्जी से नहीं कि मैं पीछे मुड़ूँगा फिर एंगल को मेजर करूँगा, तो ऐसे करने की जरूरत नहीं है। स्टैंडर्ड्स, पॉजिटिव एक्स एक्सिस आपकी बेस लाइन है, इसलिए आप वहाँ से एंगल मेजर करोगे। तो ये लो रीजन के साथ हमें पता चल गया। अब आप अपने vectors को तोड़ोगे किसमें, कंपोनेंट्स में। ए तो एक्स में ही है, तो आप ए वेक्टर को लिखोगे simple A I cap, magnitude उसका ए है, डायरेक्शन क्या है, एक्स डायरेक्शन है। अब बी वेक्टर पे चलते हैं, बी देखो कंपोनेंट्स तोड़ देते हैं, तो ये बी वेक्टर मैग्नीट्यूड इसका कितना है, B, B cos phi, B sine phi, तो ये हो गया B cos phi I cap, ये हो गया B sine phi J cap. अब दोनों vectors को ऐड करना है, ठीक है। तो अब देखो एडिशन करने का मतलब है साइमल्टेनियसली चल रहे हैं, और जब आप ऐड करोगे तो ऐड सिर्फ वही होते हैं जो पैरेलल होते हैं। तो यहाँ ए और बी कॉस फाई ऐड हो जाएँगे क्योंकि वो सेम डायरेक्शन में है, और ये हमने ऑब्जर्व किया है। बी साइन फाई अकेला है वाई डायरेक्शन में, तो कुछ ऐड नहीं होने वाला। तो पहले ए वेक्टर लिखता हूँ, that is A I cap plus B vector लिखता हूँ, B cos phi I cap plus B sine phi J cap, हो गया। आई और आई ऐड हो जाएगा क्योंकि सेम डायरेक्शन में है। This is not a rule, this is what we have discovered. ये कोई रूल नहीं है, ये हमने डिस्कवर किया है nature से बात करके। तो A plus B cos phi I cap plus B sine phi J cap, लो भाई रिजल्ट आ गया। और अब आपको पता है कि एक्स में कितना मैग्नीट्यूड है आपका, वाई में कितना मैग्नीट्यूड है, और सिर्फ आपको अब ए बी को भूल जाओ, यही तो है आपका सी वेक्टर का एक्स कंपोनेंट। अगर ये वेक्टर है तो इसका एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट, ये रहा इसका वाई कंपोनेंट, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, मैग्नीट्यूड आ गया। तो भाई इसको हम याद कर रहे हैं फॉर्मूले की तरह, लेकिन ये देखो सी वेक्टर का स्क्वायर, इसका स्क्वायर लिखता हूँ मैं, A square plus B square cos square phi, इसका स्क्वायर कर रहा हूँ, ठीक है, तो two A B cos phi आएगा plus two A B cos phi plus में B square sine square phi, ठीक है, आंसर आया मेरे पास इसको देखो B square cos square phi, B square sine square phi, B square common लूंगा, और हाँ ये अंडर रूट में आएगा, पाइथागोरस में अंडर रूट लगता है, तो बी स्क्वायर कॉमन आ गया, cos square phi plus sine square phi one होता है, तो फाइनली आ गया A square plus B square plus two A B cos phi, और ये फाई क्या है, एंगल बिटवीन द vectors, ठीक है। और हम क्या कर रहे हैं, इतने आप कहोगे इतनी लंबी चौड़ी रामायण पे लेकर आए, एंड में ये है, हम डायरेक्टली जब इसको याद करते हैं हमेशा कंफ्यूज, कहाँ आ रहे हैं नंबर, दुनिया आज भी स्ट्रगल कर रही है ना वेक्टर से। एक बार हमने vectors के साथ कनेक्ट कर लिया और देखो काम हमारा हो गया, कितना सिंपल और कितना आसान सा है, है ना मजेदार चीज। अब आपको ये फॉर्मूला याद कराया जाता है, आप ये फॉर्मूला याद करते हो और कंफ्यूज होते हो, तो अब कंफ्यूजन खत्म, क्योंकि कैसे करना है ये हमें पता है। और अब एंगल बताना है, लो भाई tan alpha is equal to perpendicular to base B sine phi divided by A plus B cos phi. लो भाई इसको रिसॉल्व करोगे एक आंसर आएगा, ज-, वो एंगल बताना है आपको डेटाबेस से देख के कि किस एंगल पर ये आंसर आता है। एंड दिस इज इट, ये है आपका वेक्टर का एक्चुअल कोर कॉन्सेप्ट। और अब आप कमेंट करना, अगर आपने यहां तक देख लिया है वीडियो तो डेफिनेटली आपने कॉन्सेप्ट को सीखा होगा, और प्लीज कमेंट करके बताना कि ये एक्चुअली में इतना मुश्किल है, इसकी इतनी हाइप बना रखी है, क्या ये सच में इतना मुश्किल है? नहीं है, हमें सिर्फ सही वे में कनेक्ट करना है और अब आपको वेक्टर में कभी दिक्कत नहीं आएगी। एक बार कनेक्ट करना है और आपकी बारी है अब इसी चीज को लेकर सेल्फ स्टडी करना। एक घंटे की बात है, सेल्फ स्टडी कर लो, लाइफ टाइम के लिए वेक्टर से आपको छुटकारा। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर ये थोड़ा बड़ा होना ही था तो उसके लिए मैं माफी चाहूंगा। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग प्रोडक्ट ऑफ vectors को एक्सप्लोर करेंगे और उसके बारे में जानेंगे और उसको भी एक ही लेक्चर के अंदर हम लोग फिनिश कर देंगे। तो अगर, अगर आपको सच में वैल्यूएबल नॉलेज मिली है, ठीक है, vectors आपको समझ आया है, तो प्लीज सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों को लेकर आओ, एप्लीकेशन पर आओ हमारे, वहां पर चीजें सीक्वेंस में भी मिलेंगी, टेस्ट सीरीज भी मिलेंगी, और वहां पर जब ये वीडियोस बना के मैं फिनिश करता हूं तो वहां पर मैं लाइव लेक्चर्स भी लेने आऊंगा जिसमें हम क्वेश्चंस को एक्सप्लोर करेंगे इन अ राइट वे, ठीक है, complete right way of education इस पूरे इंडिया में फैलाने का हम लोगों को जिम्मा उठाना चाहिए और एक दूसरे की हमें मदद करनी चाहिए। शेयर करो इन सब चीजों को और लोगों को STEM VEDAS के साथ जोड़ो, ठीक है। सो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Till then take care, bye bye, जय हिंद।